Jay Hind दोस्तों, आप सभी लोग देख रहे हैं speedy का मास्टर वीडियो। दोस्तों आप सभी लोग को इस वीडियो के माध्यम से मास्टर वीडियो कवर किया जाएगा जो कि आपका 800 एमसीक्यूज है। आप सभी लोग याद रखिएगा कि अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो कहीं ना कहीं आपका बिहार दरोगा हो चाहे आपका BPSC का जो एग्जाम होने वाला है उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा ये आपका वीडियो। आप सभी लोग याद रखिएगा, इस वीडियो के माध्यम से आपको ये पता चलेगा कि आप सभी लोग का अभी तक करंट अफेयर में कितना तैयारी है, कितना आपका पकड़ है। देखिए मेन मायने रखता है कि आप सभी लोग को पता है बिहार दरोगा हो चाहे आपका BPSC हो, सभी लोग तैयारी कर रहे हैं करंट अफेयर का। तो करंट अफेयर का तैयारी करने के लिए आपको ये वीडियो प्रोवाइड किया जा रहा है कि आपका रिवीजन भी होगा और आपको पता चलेगा कि आप सभी लोग अभी तक कितना तैयारी कर चुके हैं और आपको कितना और मेहनत करने की ज़रूरत है। तो आप सब लोग इस वीडियो को देखिएगा, आप सब लोग देख लीजिएगा जो आपका मुख्य आकर्षण वगैरह दिया गया है, ये आपका टॉपिक आज का होने वाला है और ये सभी आपको इसमें कंप्लीट कराया जाएगा 800 एमसीक्यूज। तो इसको आप शुरू से अंत तक देखिएगा और अपना स्कोर जरूर कमेंट में बताइएगा कि आप सभी लोग 800 में से कितना क्वेश्चन कर पा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए एक एक क्वेश्चन को अच्छे से देखेंगे हम। अगर पहला प्रश्न है, थोड़ा कलर चेंज कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से दिख पाए। कहता है कि हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हज़ार रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? चलिए बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी विराट कोहली। आप सब लोग याद रखिएगा कि आपको Pdf इसके दिया जाएगा जो कि फ्री में Pdf दिया जाएगा। याद रखिएगा फ्री में Pdf दिया जाएगा आप सभी लोग को यहाँ पर। और आप सभी लोग telegram group ज्वाइन कर लीजिए, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अगर आप वहाँ से ज्वाइन नहीं हो पाते हैं तो आप सभी लोग को करना क्या है, आप टेलीग्राम पे जाइएगा, सर्च लिस्ट में सर्च कीजिएगा gk with Suraj, आपको वहाँ पे टेलीग्राम लिंक मिल जाएगा, सॉरी चैनल मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन होकर Pdf को प्राप्त कर पाएंगे, वो भी आंसर के साथ। ठीक है, तो आंसर आपका यहाँ पे विराट कोहली हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य की सौजत मेहंदी सौ, सौजत मेहंदी को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राजस्थान। अगला प्रश्न है कि गुजरात विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन बनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी नीमाबेन आचार्य हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सौवीं ग्रांड प्रिक्स जीतने वाले पहले फार्मूला वन ड्राइवर कौन बन गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लुइस हैमिल्टन। क्या हो जाएगा? Lewis Hamilton. अगला प्रश्न है कि हाल ही में कर्नाटक विधानसभा द्वारा वर्ष 2020-21 का सर्वश्रेष्ठ विधायक पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है ऑप्शन ए हो जाएगा वी एस येदियुरप्पा। याद रखेंगे वी एस येदियुरप्पा। अगला प्रश्न है कि विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2021 किस देश में आयोजित की गई है? तो ये किया गया है ऑप्शन बी अमेरिका में। कहाँ पर? अमेरिका में। अगला प्रश्न है कि हाल ही में बंगाल की खाड़ी में उठे चक्रवाती तूफान गुलाब का नाम किस देश ने दिया है?
तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पाकिस्तान। क्या हो जाएगा? पाकिस्तान। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वास्थ्य देखभाल आपके द्वारा योजना का शुभारंभ किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी तमिलनाडु। क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। अगला प्रश्न है, हाल ही में कौन महिलाओं के बहुमत वाली संसद चुनने वाला यूरोप का पहला देश बन गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आइसलैंड। क्या हो जाएगा? आइसलैंड। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में दुनिया का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन स्थापित किया गया है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा ऑप्शन बी हिमाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश। अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर, कहता है कि हुरुन ग्लोबल 500 सबसे मूल्यवान कंपनियों की सूची में 2021 के अनुसार दुनिया का सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एप्पल। क्या हो जाएगा? एप्पल। आप सभी लोग ये बात याद रखिएगा कि अगर आप इस वीडियो को स्किप करते हैं तो कहीं ना कहीं दूसरा बंदा देखेगा या फिर दूसरा लड़का देखेगा या फिर लड़कियां देखेगा। अगर आप सभी लोग का एग्जाम में जब उसके साथ टक्कर होगा या फिर जब उसके साथ कंपटीशन में बैठेंगे तो आपको वो बीट कर जाएगा, आपसे अच्छा खासा स्कोर कर पाएगा, कर देगा। क्योंकि आप सभी लोग को पता है कितना हाई कंपटीशन हो गया है। आप सभी लोग वीडियो छोड़ के चले जाएंगे, लेकिन अगला जो वीडियो को देखेगा तो कहीं ना कहीं उसको बेनिफिट मिलेगा। तो आप सभी लोग को मैं यही बोलूँगा कि वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, एक बार नहीं चार बार देखिएगा, ताकि आपको क्वेश्चन याद हो पाए। 800 क्वेश्चन कम नहीं होता है आपके एग्जाम के लिए, आप याद रखिएगा, बहुत क्वेश्चन होता है। इससे आपको पता है ऑप्शन को एलिमिनेट कर पाएंगे और एलिमिनेट करके अच्छा खासा आप आंसर कर पाएंगे करंट अफेयर में। करंट अफेयर एक ऐसा टॉपिक है कि जितना रिवीजन करेंगे उतना आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि याद करना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है करंट अफेयर। तो चलिए ज़्यादा बात नहीं करेंगे, क्वेश्चन देखते हैं कि पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती को देश भर में किस दिवस के रूप में मनाया गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अंत्योदय दिवस। क्या हो जाएगा? अंत्योदय दिवस। अगला प्रश्न है कि 25 दिसंबर, माफ कीजिएगा, 25 सितंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संयुक्त राष्ट्र महासभा के किस सत्र को संबोधित किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी छिहत्तरवां। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न चौदह नंबर की हाल ही में किस राज्य की नागा खीरा नागा खीरा को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नागालैंड। क्या हो जाएगा? नागालैंड। अगला प्रश्न है कि फिक्की द्वारा जारी राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2020-21 में भारत के बड़े राज्यों में कौन सा देश या फिर कौन सा राज्य शीर्ष पायदान पर है? तो यहाँ पे राज्य पूछा गया है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए गुजरात सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में चर्चित पुस्तक 400 डेज के लेखक कौन हैं? तो इनके लेखक याद रखिएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा चेतन भगत। क्या हो जाएगा? चेतन भगत। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत में सी दो सौ पंचानवे एम डब्ल्यू मॉडल के छप्पन परिवहन विमान खरीदने के लिए स्पेस की किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option B Airbus defence and space हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत के किस जल विद्युत परियोजना को 2021 आईएचए ब्लू प्लेनेट पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा 18 का ऑप्शन ए तीस्ता वी हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है 19 नंबर, 24 सितंबर 2021 को लेह में पाँच दिवसीय प्रथम हिमालय हिमालय फिल्म महोत्सव का उद्घाटन किसने किया है? तो ये किया है अनुराग ठाकुर। क्या हो जाएगा? अनुराग ठाकुर। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत सरकार ने किस नाम से एक परिसंपत्ति प्रबंध कंपनी प्रबंध कंपनी की स्थापना किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option B I D R C L हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न क्या है, क्वेश्चन नंबर 21 कि 24 सितंबर 2021 को seafarers at the core of shipping future के थीम के साथ कौन सा दिवस मनाया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विश्व समुद्री दिवस। क्या हो जाएगा? विश्व समुद्री दिवस। अगला प्रश्न है कि भारतीय सेना द्वारा 26 से 29 सितंबर 2021 तक विजय सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन कहां पर किया गया है? तो ये किया गया है कोलकाता में। कहां पर किया गया है? कोलकाता में। अगला प्रश्न है कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने अफगानिस्तान में दवाएं एवं चिकित्सा आपूर्ति के लिए कितनी धनराशि की आपातकालीन कोष जारी किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 45 मिलियन डॉलर। क्या हो जाएगा? 45 मिलियन डॉलर। भारतीय सेना प्रति वर्ष किस दिन को हैफा दिवस, याद रखिएगा हैफा दिवस के रूप में मनाती है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 23 सितंबर। क्या हो जाएगा? 23 सितंबर। अगला प्रश्न है 25 नंबर, हाल ही में भारत के किस समुद्री तट को ब्लू फ्लैग प्रमाणित यानी प्रमाणीकरण से पुरस्कृत किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों, यानी ऑप्शन आपका कोवलम तट तमिलनाडु और ईडन तट पुदुचेरी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र के सतत विकास लक्ष्यों के लिए Bill and Melinda Gates Foundation का चेंज चेंज मेकर अवार्ड 2021 किसे मिला है? तो ये जो देखा जाए तो आपका उत्तर सी हो जाएगा, फैरोज फैजा बीथर हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा। वर्ष 2022 में शीतकालीन ओलंपिक और पैरालंपिक खेल का कहाँ आयोजित होगा या फिर कहाँ पर आयोजित होंगे? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बीजिंग चीन हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर को आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप 2021 के पुरुष टीम के मेंटर के रूप में नामित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महेंद्र सिंह धोनी। क्या हो जाएगा? महेंद्र सिंह धोनी। विश्व गुलाब दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 22 सितंबर को, 22 सितंबर को। भारतीय वायुसेना के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है बी आर चौधरी हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बीस हजार अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाली दुनिया की पहली क्रिकेटर कौन बनी है? तो ये बनी है मिताली राज, ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है कि तिहत्तरवें प्राइम टाइम एमी अवार्ड में किस टीवी सीरीज ने आउटस्टैंडिंग ड्रामा सीरीज का अवार्ड जीता है? तो ये जीता गया है आपका ऑप्शन ए द क्राउन, उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारतीय वायुसेना ने किस देश से 24 सेकेंड हैंड मिराज 2000 लड़ाकू विमान खरीदने के लिए 27 मिलियन यूरो अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं?
तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फ्रांस आपका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में भारत और किस देश के बीच समुद्री शक्ति अभ्यास का तीसरा संस्करण सुंडा जल डमरू मध्य में शुरू हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन। तो चलिए अगला देखते हैं कि हाल ही में भारत और किस देश के बीच समुद्री शक्ति अभ्यास का तीसरा संस्करण सुंडा जलडमरू मध्य में शुरू हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इंडोनेशिया। क्या हो जाएगा? इंडोनेशिया। अगला प्रश्न है कि हाल ही में एससीओ देशों के संयुक्त आतंकवाद विरोधी अभ्यास शांतिपूर्ण मिशन 2021 के छठे संस्करण की मेजबानी किस देश के द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है आपका रूस के द्वारा। क्या हो जाएगा? रूस के द्वारा। अगला प्रश्न है कि किस देश के कम्बरे विएजा ज्वालामुखी में भयंकर विस्फोट हुआ है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्पेन हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत नेपाल के मध्य संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण का पंद्रहवां संस्करण कहाँ में आयोजित किया गया है? तो ये किया गया है आपका ऑप्शन बी यानी पिथौरागढ़ उत्तराखंड में हो जाएगा। ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में जारी वैश्विक नवाचार सूचकांक 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है छियालीस नंबर का, ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य के छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय का नाम बदल करके शंकर शाह विश्वविद्यालय किया गया है? तो यह किया गया है मध्य प्रदेश, ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में चरणजीत सिंह चन्नी पंजाब के कौन से मुख्यमंत्री बने हैं? तो ये बने हैं सोलह नंबर के, ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में उपराष्ट्रपति सॉरी रा, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 प्रदान किया है? तो ये प्रदान किया गया है ऑप्शन बी यानी ब्रिगेडियर एस वी सरस्वती हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य के हाथी मिर्च, याद रखिएगा हाथी मिर्च और तामेंगलोंग संतरा को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है मणिपुर। क्या हो जाएगा? मणिपुर। अगला प्रश्न देखते हैं 43 नंबर कि हाल ही में भारत के सत्तरवें यानी सेवेंटीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो ये बने हैं आपका उत्तर डी सी हो जाएगा, राजा ऋति ऋत्विक हो जाएगा, आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। हाल ही में 112 आकांक्षी जिलों में कक्षा 6 से 12 छात्रों को मुफ्त शिक्षा प्रदान करने के लिए नीति आयोग ने किसके साथ साझेदारी किया है? तो ये किया गया है बैजूस। क्या हो जाएगा? 44 का ऑप्शन आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। 18 सितंबर 18 सितंबर को किसके द्वारा मध्य प्रदेश के जबलपुर में उज्ज्वला 2.0 योजना का शुभारंभ किया गया है? तो ये किया गया है आपका ऑप्शन ए अमित शाह। क्या हो जाएगा? अमित शाह।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस संस्था ने कुम्हारों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए स्पिन योजना की शुरुआत किया गया है? तो ये किया गया है खादी और ग्रामोद्योग योजना, याद रखेंगे डी राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ का नौवां सदस्य देश बन गया है? तो ये बन गया है ईरान। क्या हो जाएगा? ईरान सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में दो बार के ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता यूरी संडिस्क संडिक का निधन हो गया है, वह किस देश के थे? तो देखा जाए तो आपका वो रूस के थे, ऑप्शन आपका सी राइट आंसर हो जाएगा। किस देश की अध्यक्षता में शंघाई सहयोग सहयोग परिषद की राष्ट्रीय अध्यक्षों की इक्कीसवीं बैठक आयोजित की गई है? तो ये किया गया है तजाकिस्तान। क्या हो जाएगा? तजाकिस्तान। अगला प्रश्न है कि 17 सितंबर को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस राज्य विधानसभा के विशेष सत्र को संबोधित किया है? तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने ईवी रामासामी, याद रखिएगा रामासामी की एक सौ जयंती को सामाजिक न्याय दिवस के रूप में मान्य मनाया है? तो इसका आंसर हो जाएगा इक्यावन का ऑप्शन बी तमिलनाडु। क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? कहता है कि हाल ही में अगस्त 2021 के लिए किसे ICC women's player of the month के विजेता के रूप में चुना गया है? तो ये चुना गया है ऑप्शन डी एमियर रिचर्ड रिचर्डसन हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में नोवाक जोकोविच ने किस ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो ये जीता गया है ऑप्शन डी हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी देखा जाए तो फोर्टी सॉरी फिफ्टी थ्री है ना, तो फिफ्टी थ्री का सही आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा, आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन, फ्रेंच ओपन और आपका विंबलडन ओपन। तो आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? कहता है कि हाल ही में किस देश ने सभी क्रिप्टो करेंसी लेन देन को अवैध घोषित कर दिया है? तो ये कर दिया है ऑप्शन डी चीन, आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में उद्योग जगत में उल्लेखनीय योगदान हेतु किसे रामकृष्ण बजाज मेमोरियल ग्लोबल पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो यह किया गया है गौतम अडानी। क्या हो जाएगा? Gautam Adani. Hindu university of America ने किस अभिनेता को हिंदू अध्ययन में डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्रदान किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अनुपम खेर। क्या हो जाएगा? अनुपम खेर। आम आदमी पार्टी ने किस राज्य में सेल्फी विद टेम्पल अभियान की शुरुआत किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उत्तराखंड। क्या हो जाएगा? उत्तराखंड। अगला प्रश्न है कि विश्व ओजोन दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 16 सितंबर को, ऑप्शन आपका ए सही आंसर हो जाएगा।
हाल में यूएसए ओपन यानी यूएस ओपन 2021 का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है डेनियल मेदवेदेव ने। ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। देश के उच्च शिक्षण संस्थानों में किस संस्थान को लगातार तीसरी बार देश का सर्वश्रेष्ठ संस्थान चुना गया है? तो आंसर हो जाएगा आईआईटी मद्रास, आईआईटी मद्रास। हाल ही में बीआरओ सड़क निर्माण कंपनी की कमान संभालने वाली प्रथम महिला सैन्य अधिकारी कौन बन गई हैं? तो ये बन गई है आईना राणा, आईना राणा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में फेसबुक इंडिया के पब्लिक पॉलिसी डायरेक्टर कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं राजीव अग्रवाल। क्या हो जाएगा? राजीव अग्रवाल। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने कैटली मछली को राज्य मछली घोषित किया है? तो ये घोषित किया है सिक्किम ने। किसने किया है? तो सिक्किम ने। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने एशियाई स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब जीत लिया है? तो ये जीत लिया है आपका पंकज आडवाणी। क्या हो जाएगा? पंकज आडवाणी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस पुरुष खिलाड़ी को अगस्त 2021 माह के लिए ICC player of the month का अवार्ड मिला है? तो ये मिला है किसको? तो जो रूट हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। हाल ही में किसे वर्ष 2021 का स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार दिया गया है? तो ये दिया गया है आनंद कुमार। क्या हो जाएगा? आनंद कुमार। अगला प्रश्न है कि हाल ही में दुबई का गोल्डन वीजा पाने वाले पहले गोल्फ खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो गोल्फ खिलाड़ी पूछा गया है तो इसका आंसर हो जाएगा जीव मिल्खा सिंह। ये बताइए कौन है? तो जीव मिल्खा सिंह देखा जाए तो आ, मिल्खा सिंह के लड़के हैं, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है कि हाल ही में भारत के किस शहर में हाईवे पर आ, हाईवे पर भारत की पहली आपातकालीन लैंडिंग सुविधा का उद्घाटन किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी बाड़मेर हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने पेड़ों को बनाने के लिए पेड़ों को बचाने के लिए प्राण वायु देवता पेंशन योजना शुरू किया है? तो ये शुरू किया है ऑप्शन ए हरियाणा, सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन पहले भारतीय मूल के व्यक्ति ऑस्ट्रेलियाई सुप्रीम कोर्ट के जज बने हैं? तो ये जज बने हैं आपका हेमंत धनजी। क्या हो जाएगा? हेमंत धनजी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में संपन्न हुए टोक्यो पैरालंपिक 2020 खेलों में भारत ने कौन सा भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो ये पदक जीता गया है 19। ऑप्शन आपका सी सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं कि हाल ही में दो पैरालंपिक मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला एथलीट कौन बनी है? तो ये बनी है आपका ऑप्शन बी अवनी लेखारा, अवनी लेखारा। हाल ही में लद्दाख प्रशासन ने किसे अपना राज्य पशु घोषित किया है? तो ये घोषित किया गया है हिम तेंदुआ। क्या हो जाएगा? हिम तेंदुआ। अगला प्रश्न है, कोयला खदान में काम करने वाली भारत की पहली महिला इंजीनियरिंग इंजीनियर कौन बनी है? तो ये बनी है आपका ऑप्शन सी आकांक्षा कुमारी, आकांक्षा कुमारी। हाल ही में भारत के सबसे ऊंचे एयर एयर प्यूरीफायर टावर का निर्माण कहाँ पर किया गया है?
तो ये किया गया है आपका ऑप्शन बी चंडीगढ़ में। कहाँ पर? चंडीगढ़ में। अगला प्रश्न है कि 9 सितंबर 2021 को किसकी अध्यक्षता में तेरहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2021 का आयोजन किया गया है? तो ये किया गया है भारत में। कहाँ पर? भारत में। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत का पहला परमाणु मिसाइल ट्रैकिंग जहाज का विशाखापट्टनम में परीक्षण किया गया, इस जहाज का नाम क्या है? तो इस जहाज का नाम आपका हो जाएगा ऑप्शन बी आईएनएस ध्रुव हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि तमिलनाडु सरकार ने 11 सितंबर को किसकी पुण्यतिथि को महाकवि दिवस के रूप में मनाने का घोषणा किया है? तो ये किया गया है आपका सुब्रमण्यम भारती। सुब्रमण्यम भारती। भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नरी का निर्माण कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है आपका उत्तराखंड में। कहाँ पर? उत्तराखंड में। अगला प्रश्न है कि हाल ही में छात्रों की भाषा संबंधित बाधा को दूर करने के लिए किस संस्थान द्वारा प्रोजेक्ट उड़ान को लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है आपका option B IIT Bombay. IIT Bombay. हाल ही में बहुराष्ट्रीय अभ्यास जेडेप सॉरी जेब्ड 2021 का आयोजन किस देश में किया गया है? तो ये किया गया है रूस में। कहाँ पर? रूस में। अगला प्रश्न है, केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा लॉन्च किए गए प्राण पोर्टल का संबंध किससे है? तो ये संबंध देखा जाए तो आपका वायु प्रदूषण के नियम से है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा बाजरा बाजरा मिशन की शुरुआत की गई है? तो ये किया गया है छत्तीसगढ़ के द्वारा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। हाल ही में किस लेखिका को उनके उपन्यास यानी पीरानेसी के लिए फिक्शन 2021 महिला पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है आपका ऑप्शन डी यानी सुजैना क्लार्क हो जाएगा। हाल ही में किस देश ने हवा से कार्बन डाइऑक्साइड सोखने वाला दुनिया का सबसे बड़ा संयंत्र यानी ओरका संयंत्र स्थापित किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी आइसलैंड। क्या हो जाएगा? आइसलैंड। निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा हाल ही में शून्य अभियान की शुरुआत की गई है? तो ये किया गया है आपका नीति आयोग के द्वारा, ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि टाइम्स पत्रिका द्वारा 2021 के सौ प्रभाव सॉरी सौ प्रतिभाशाली लोगों की सूची में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है? तो कौन शामिल नहीं है तो आपका उत्तर सी हो जाएगा मुकेश अंबानी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस कंपनी ने जमशेदपुर में भारत का पहला कार्बन कैप्चर संयंत्र स्थापित किया है? तो ये किया गया है टाटा स्टील। क्या हो जाएगा? टाटा स्टील। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपने नागरिकों को मुफ्त में पानी मुहैया कराने की घोषणा किया है? तो ये किया है गोवा राज्य ने। कौन सा? गोवा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य में डुडोंग के लिए भारत का पहला संरक्षण रिजर्व स्थापित करने की घोषणा किया गया है? तो ये किया है तमिलनाडु ने। किसने? तमिलनाडु ने।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन सा देश प्लास्टिक समझौता शुरू करने वाला पहला एशियाई देश कौन सा बना है? तो ये बन गया है आपका ऑप्शन ए भारत। क्या हो जाएगा? भारत। अगला प्रश्न है कि हाल ही में समुद्री सहयोग बढ़ाने हेतु भारत और अल्जीरिया के मध्य आयोजित पहले नौसैनिक अभ्यास में भारत के किस जहाज ने भाग लिया है? तो ये भाग लिया है आईएनएस तंवर, आईएनएस तंवर। अगला प्रश्न है कि हाल ही में योग ब्रेक ऐप को किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा आयुष मंत्रालय। क्या हो जाएगा? आयुष मंत्रालय। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ नौसैनिक अभ्यास सिम्बेक्स का अट्ठाईसवां संस्करण किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी सिंगापुर। क्या हो जाएगा? सिंगापुर। हाल ही में इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो ये बनी है ऑप्शन सी वर्तिका शुक्ला, वर्तिका शुक्ला। अगला प्रश्न है कि हाल ही में विकसित भारत के पहले क्वांटम कंप्यूटर यानी सिमुलेटर टूल किट का क्या नाम है? टूल किट का नाम क्या है? तो इसका उत्तर याद रखिएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा क्यूसिम। क्या हो जाएगा? क्यूसिम आपका उत्तर यहाँ पे हो जाएगा। कोविड नाइन्टीन टीके की खोज में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने हेतु बांग्लादेश के किस वैज्ञानिक को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है? तो ये किया गया है आपका ऑप्शन सी फिरदौसी कादरी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को जयंती पर यानी किस व्यक्ति की जयंती पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 125 रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी स्वामी प्रभुपाद हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने वर्ष 2030 तक 100% साक्षरता प्राप्त करने वाला लक्ष्य यानी करने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी नागालैंड। क्या हो जाएगा? नागालैंड। हाल ही में किस देश ने विदेशी मुद्रा संकट और बढ़ती खाद्य कीमतों के कारण खाद्य आपातकालीन घोषित किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी श्रीलंका आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत के लिए पहला स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो यह जीता है आपका अवनी लेखारा, अवनी लेखारा। अगला प्रश्न है कि तालिबान के कब्जे वाले अफगानिस्तान से फंसे भारतीयों को निकालने के लिए भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन का नाम क्या है? तो उसका नाम है आपका ऑपरेशन देवी शक्ति, ऑपरेशन देवी शक्ति। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने कुश्ती खेल को वर्ष 2032 तक गोद लेने का फैसला किया है? तो यह किया गया है उत्तर प्रदेश। क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष विश्व उद्यमी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है, आप सभी लोग याद रखिएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा 21 अगस्त को, 21 अगस्त को। एनटीपीसी ने कहा में अपने सिम्हाद्री थर्मल पावर स्टेशन के जलाशय पर भारत की सबसे बड़ी फ्लोटिंग सोलर फोटोवोल्टिक परियोजना शुरू किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा 105 का ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। 21 अगस्त 2021 को संयुक्त राष्ट्र द्वारा मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय स्मरण एवं श्रद्धांजलि दिवस 2021 का विषय क्या है? तो इसका विषय देखा जाए तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा कनेक्शंस। क्या हो जाएगा? कनेक्शंस।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने नौसेना संबंधों को बढ़ावा देने के लिए भारत के साथ संपूर्ण मार्गदर्शन दस्तावेज पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया। क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसने राष्ट्रपति शरद यानी अशरफ गनी के अशरफ गनी के देश से भाग जाने पर खुद को अफगानिस्तान का कार्यवाहक राष्ट्रपति घोषित किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी अमरुल्लाह सालेह हो जाएगा, अमरुल्लाह सालेह। अगला प्रश्न है, केरल में साहसिक पर्यटन के राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है option B P R Sreejesh, P R Sreejesh. अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस मंत्रालय ने स्वयं सहायता समूहों के बाजार उत्पादकों को बढ़ावा देने के लिए सोन चिड़ैया नाम का एक लोगों को ब्रा, लोगों को ब्रांड लॉन्च किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी आवास और शहरी मामले के मंत्रालय, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हाल ही में उड़ीसा सरकार द्वारा किस हॉकी खिलाड़ी को बीजू पटनायक खेल रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो ये किया गया है अमित रोहिदास, अमित रोहिदास। हाल ही में दिल्ली के मुख्यमंत्री ने किस अभिनेता को देश के मेंटोर अभियान का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो यह किया गया है सोनू सूद। क्या हो जाएगा? सोनू सूद। अगला प्रश्न है कि हाल ही में न्यूयॉर्क की प्रथम महिला गवर्नर कौन बनी है? तो इनका नाम है option A Kathy Hochul, Kathy Hochul. अगला प्रश्न क्या है कि हाल ही में किस संस्थान ने भारत का पहला स्वदेशी मोटर चलित व्हील चेयर यानी नियो बोल्ट बनाया है? नियो बोल्ट बनाया है तो आपका आईआईटी मद्रास हो जाएगा, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। हाल ही में वर्ष 2021 की Indian film festival of Melbourne awards में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है? तो ये दिया गया है ऑप्शन ए विद्या बालन को, विद्या बालन को। हाल ही में कौन सा भारत का पहला ई व्हीकल्स फ्रेंडली हाईवे बना है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए दिल्ली से चंडीगढ़ हाईवे, ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला स्मॉग टावर लगा है? स्मॉग टावर, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी दिल्ली आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने राष्ट्र राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना शुरू किया है? तो ये किया गया है आपका उत्तर डी हो जाएगा छत्तीसगढ़। क्या हो जाएगा? छत्तीसगढ़। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने पुणे स्थित सेना खेल संस्थान का नाम बदल करके क्या रख दिया है? तो नाम बदल करके नीरज चोपड़ा स्टेडियम रख दिया है, ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में 100% वयस्क आबादी को वैक्सीन लगाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो उस राज्य ना, नाम है हिमाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश। 800 करोड़ रुपए की अनुमति सॉरी अनुमानित लागत से भारत का पहला वाटर विला कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है लक्षद्वीप में। कहाँ पर? लक्षद्वीप में।
अगला प्रश्न है 122 नंबर, हाल ही में भारत सरकार ने अपने सर्वोच्च खेल सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदल करके क्या रख दिया है? तो यह नाम जो रख दिया है उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। हाल ही में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक कौन बनी है? तो नाम है ऑप्शन सी ध्रुति बनर्जी, ध्रुति बनर्जी। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के अंतर्गत वित्त वर्ष 2021-22 के लिए लक्षित ऋण वितरण राशि क्या है? तो जो राशि रखा गया है तीन ट्रिलियन रुपया, तीन ट्रिलियन रुपया हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। हाल ही में किस संगठन ने भारत का पहला भूकंप पूर्व चेतावनी मोबाइल ऐप उत्तराखंड भूकंप अलर्ट विकसित किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, बी हो जाएगा आईआईटी रुड़की हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि सेबी ने ऋण सुरक्षा पर मुद्दों की पहचान के लिए एक अद्वितीय संख्या I S I N आवंटित किया है। I S I N का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका आप याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा संकेत संख्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस मंत्रालय ने ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को सुरक्षित आश्रय आश्रय प्रदान करने के लिए एक संगठन यानी गरिमा गृह लॉन्च किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस बैंक को द बैंकर द्वारा डिजिटल बैंकिंग अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है डीबीएस बैंक, डीबीएस बैंक। अगला प्रश्न है किस राज्य की सरकार ने हाल ही में गो, गोरख धंधा शब्द के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगाया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी हरियाणा। क्या हो जाएगा? हरियाणा। हाल ही में सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन बन गया है? तो इसका नाम है ऑप्शन ए काजीरंगा। हाल ही में किस राज्य में भारत का पहला ड्रोन फॉरेंसिक प्रयोगशाला एवं अनुसंधान केंद्र शुरू हुआ है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी केरल उत्तर हो जाएगा। पीएम मोदी ने प्रतिवर्ष किस तारीख को विभाजन विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस मनाने का घोषणा किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी 14 अगस्त को, 14 अगस्त को। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने IT क्षेत्र में राजीव गांधी पुरस्कार देने की घोषणा किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए महाराष्ट्र। अगला प्रश्न है कि हाल ही में एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के नीरज चोपड़ा के इस सम्मान में प्रतिवर्ष किस तारीख को भाला फेंक दिवस मनाने का घोषणा किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा 7 अगस्त को, 7 अगस्त को। 8 अगस्त 2021 को पूरे भारत में अगस्त क्रांति दिन कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? तो इसका उत्तर हो जाएगा सेवेंटी नाइनवा, सेवेंटी नाइनवा। टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, 7 पदक जीते हैं, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। हाल ही में कौन कोविड नाइन्टीन खिलाफ कोविड नाइन्टीन के खिलाफ 100 प्रतिशत वैक्सीन वैक्सीनेशन करने वाला भारत का पहला शहर बन गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी भुवनेश्वर। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसने मिस इंडिया यूएसए यूएसए 2021 का खिताब जीता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी वैदेही डोंगरे। वैदेही डोंगरे आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन सा राज्य ट्रांसजेंडर समुदाय की सरकारी नौकरियों में आरक्षण दे, आरक्षण देने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा 139 का ऑप्शन ए कर्नाटक। अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय सेना खेलों का सातवां संस्करण वर्ष 2021 में कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा रूस में। कहाँ पर? रूस में आपका उत्तर हो जाएगा, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। राष्ट्रमंडल सचिवालय द्वारा जारी वैश्विक युवा विकास सूचकांक 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है 122 नंबर का। ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है कि ब्रिटिश कंपनी हाइस फ्रेश हाइस फ्रेश द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होटन। क्या हो जाएगा? होटन हो जाएगा। 12 अगस्त 2021 को किस अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा पृथ्वी अवलोकन उपग्रह ई ओ एस थ्री लॉन्च किया गया है जो असफल रहा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इसरो। क्या हो जाएगा? इसरो द्वारा। हाल ही में भारत और किस देश के बीच पहली बार अल अल मोहेद अल हिंदी 2021 युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option D Bharat Saudi Arab. Bharat Saudi Arab. हाल ही में कहाँ में भारतीय वायुसेना ने दुनिया के सबसे ऊंचे mobile air traffic control tower का निर्माण किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लद्दाख। अगला प्रश्न है कि हाल ही में एक सौ संविधान संशोधन विधेयक दो हज़ार इक्कीस संसद द्वारा पारित किया गया, यह किससे संबंधित है? तो आप सभी लोग याद रखिएगा, ये राज्य और केंद्र शासित प्रदेश को अपनी ओबीसी सूची बनाने के अधिकार से संबंधित है। ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में लॉन्च व्हीकल स्क्रैप पॉलिसी के तहत कमर्शियल एवं प्राइवेट गाड़ियों को कितने वर्षों के बाद स्क्रैप कर दिया जाएगा? स्क्रैप कर दिया जाएगा तो इसका उत्तर हो जाएगा क्रमशः पंद्रह से बीस वर्षों तक। अगला प्रश्न है कि भारत के पहले हिमालयन फिल्म फेस्टिवल की मेजबानी किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश द्वारा की जाएगी? तो ये किया जाएगा ऑप्शन डी लद्दाख। क्या हो जाएगा? लद्दाख। अगला प्रश्न है कि हाल ही में रामसर स्थलों को सूची में शामिल भिंडवास वन्यजीव अभ्यारण्य एवं सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो यह आपका है आपका हरियाणा में। कहाँ पर? हरियाणा आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस भारतीय महिला को संयुक्त राष्ट्र में महिला प्रवक्ता नियुक्त किया गया है? तो यह किया गया है जोया अग्रवाल। जोया अग्रवाल। अगला प्रश्न है कि भारत के पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस समारोह की थीम क्या रखी गई है? तो ये थीम रखा गया है आपका national sorry nation first ऑलवेज फर्स्ट, ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस अफ्रीकी देश में पहली बार मार्बर्ग वायरस का मामला सामने आया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए गिनी। क्या हो जाएगा? गिनी। टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीतने जीतने के साथ ही लगातार दो ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला कौन बन गई हैं? तो इनका नाम है पीवी सिंधु। क्या हो जाएगा? पीवी सिंधु। भारत की प्रमुख द्विवार्षिक सैन्य प्रदर्शनी यानी डिफेंस एक्सपो 2022 का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा गांधीनगर में। कहाँ पर? गांधीनगर आपका उत्तर हो जाएगा। टोक्यो ओलंपिक याद रखिएगा, टोक्यो ओलंपिक 2020 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने किस देश को हरा करके चौदह सॉरी इकतालीस वर्षों के बाद कांस्य पदक जीता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जर्मनी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जर्मनी। हाल ही में प्रकाशित पुस्तक नेहरू टिबेट एंड चाइना के लेखक कौन है? तो इसका उत्तर हो जाएगा छप्पन का ऑप्शन बी अवतार सिंह भसीन। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश द्वारा पानी माह अभियान शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है लद्दाख। क्या हो जाएगा? लद्दाख। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला पांचवां देश कौन सा बन गया है? तो उस देश का नाम है जर्मनी। क्या हो जाएगा? जर्मनी। हाल ही में दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी के टू पर चढ़ाई करने वाले सबसे कम उम्र के व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो उनका नाम है ऑप्शन बी सहरोज काशिफ। सहरोज काशिफ। अगला प्रश्न है कि हाल ही में इंडियन आइडल 12 के विनर पवन दीप राजन को किस राज्य के कला, संस्कृति व पर्यटन ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है उत्तराखंड। क्या हो जाएगा? उत्तराखंड। अगला प्रश्न है कि द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के सबसे सुरक्षित शहरों की लिस्ट में किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है आपका कोपेनहेगन, डेनमार्क। अगला प्रश्न है कि भारत और किस देश ने 20 अगस्त 2021 को ए के एक सौ तीन राइफल खरीदने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रूस हो जाएगा। हाल ही में भारत के अमित खन्नी अमित खत्री ने अंडर 20 एथलेटिक चैंपियनशिप में 10,000 मीटर पैदल चाल में कौन सा पदक जीता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी रजत पदक। क्या हो जाएगा? रजत पदक। अगला प्रश्न है कि जल शक्ति मंत्रालय ने हाल ही में आबादी का अमृत महोत्सव समारोह के अंतर्गत किस अभियान की शुरुआत किया है? तो उस अभियान का नाम है ऑप्शन सी यानी सुजल सॉरी सुजलम अभियान, सुजलम अभियान। अगला प्रश्न है कि संस्कृत को आधिकारिक भाषा घोषित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी उत्तराखंड। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ कृषि क्षेत्र में तीन वर्ष के लिए ज्वाइंट कार्यक्रम पर समझौता किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन याद रखिएगा ए हो जाएगा इजराइल। क्या हो जाएगा? इजराइल।
अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने हाल ही में किस भारतीय राजनेता के जन्म दिवस को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस। पूर्वोत्तर भारत का पहला खेलो इंडिया स्पोर्ट्स स्कूल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है मेघालय में। कहाँ पर? मेघालय में। हाल ही में दुनिया की सबसे बड़ी तैरती हुई सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो ये किया गया है नर्मदा नदी। क्या हो जाएगा? नर्मदा नदी। देश का पहला पूरी तरह से विद्युतीकृत रेलवे जोन कौन बन गया है? तो ये बन गया है ऑप्शन बी पश्चिमी मध्य रेलवे। पश्चिमी मध्य रेलवे। जम्मू कश्मीर में दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे आर्च ब्रिज का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो यह किया गया है चिनाब नदी। क्या हो जाएगा? चिनाब नदी। चीन पर निर्भरता को कम करने के लिए भारत ने किस देश के साथ स्क्री पहल शुरू किया है? तो ये किया है ऑप्शन डी ए बी दोनों, जापान ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने आ, किस राज्य सरकार के द्वारा लॉन्च पैड योजना की शुरुआत किया गया है? तो ये किया गया है ऑप्शन 73 का देखा जाए तो आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। संरक्षण क्षमता महोत्सव 2021 का आयोजन किस मंत्रालय के द्वारा किया गया है? तो ये किया गया है ऑप्शन सी पेट्रोलियम मंत्रालय। क्या हो जाएगा? पेट्रोलियम मंत्रालय। तमिलनाडु का अड़तीसवां जिला कौन सा बना है? तमिलनाडु का अड़तीसवां जिला देखा जाए तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी मयिलादुतरई, मयिलादुतरई हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम वैज्ञानिक पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अमित केसरवानी। अमित केसरवानी। गृह मंत्री अमित शाह ने किस किस क्षेत्र के लिए सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम की शुरुआत किया है? तो आंसर हो जाए कोयला खा खान के लिए, कोयला खान के लिए। हाल ही में किस देश के एक बड़े मालवाहक जहाज के कारण सुएज नहर का मार्ग बाधित हो गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ताइवान। क्या हो जाएगा? ताइवान। किस मंत्रालय द्वारा हाल ही में ग्लोबल बायो इंडिया 2021 का आयोजन किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय। विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय। इसरो ने ब्राजील के अमेजोनिया वन सहित 18 अन्य उपग्रहों को किस प्रक्षेपण यान के जरिए लॉन्च किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option D PSLV C fifty one. PSLV C fifty one. निम्न में से किस केंद्र शासित प्रदेश में पासा एक्ट हाल में विवाद का विषय रहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लक्षद्वीप। क्या हो जाएगा? लक्षद्वीप। अगला प्रश्न है कि पश्चिम बंगाल में जल परिवहन में सुधार के लिए हाल ही में भारत सरकार ने किस संस्था के साथ ऋण समझौता किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विश्व बैंक। क्या हो जाएगा? विश्व bank. BCC BBC Indian sports women of the year year पुरस्कार से 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है ऑप्शन सी कोनेरू हम्पी। कोनेरू हम्पी। हाल ही में किस संस्था के द्वारा देश के पहले नैनो यूरिया लिक्विड को लॉन्च किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए IFFCO हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस बैंक ने कवच व्यक्तिगत ऋण योजना शुरुआत किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option C SBI bank. SBI bank. भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद द्वारा घर पर कोविड 19 के जांच के लिए किस रैपिड एंटीजन टेस्ट को मंजूरी दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा कोविसेल्फ। क्या हो जाएगा? कोविसेल्फ। देश का पहला फायर पार्क किस राज्य में शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है उड़ीसा राज्य में। कहाँ पर? उड़ीसा राज्य में। अगला प्रश्न है कि विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2021 के सॉरी 2020 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी घोषित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नई दिल्ली। नई दिल्ली। गोवा में आयोजित इक्यावनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में फोकस देश के रूप में किस देश को चुना गया है? तो ये चुना गया है ऑप्शन डी बांग्लादेश। क्या हो जाएगा? बांग्लादेश। काजा कल्लास को हाल ही में किस देश की पहली महिला प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए एस्टोनिया। एस्टोनिया। हाल ही में किस बैंक ने महिला उद्यमियों के लिए स्मार्ट अप उन्नति कार्यक्रम शुरू किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option C HDFC bank. क्या हो जाएगा? HDFC bank. अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने कोविड महामारी से बचाव हेतु पहले सबसे बड़े टीकाकरण क्लिनिक की शुरुआत किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी न्यूजीलैंड। क्या हो जाएगा? न्यूजीलैंड आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में महाराज सुहेलदेव स्मारक की आधारशिला वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से रखा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बहराइच। क्या हो जाएगा? बहराइच। भारत आने सॉरी भारत अपने किस पड़ोसी देश में सहतूत बांध का निर्माण कर रहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अफगानिस्तान। क्या हो जाएगा? Afghanistan. Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में किस सर्वश्रेष्ठ यानी किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है? तो ये दिया गया है अक्षय कुमार को। क्या हो जाएगा? अक्षय कुमार को। हाल ही में किस राज्य में विश्व के सबसे प्राचीन पशु जीवाश्म की खोज किया गया है? तो ये किया गया है मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। किस राज्य सरकार ने डकैत संग्रहालय बनाने का घोषणा किया है? तो ये किया गया है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लेटफार्म का निर्माण किस देश में किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है सिंगापुर में। कहाँ पर? सिंगापुर में। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा किस उत्तरी अमेरिकी देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा अल सल्वाडोर। क्या हो जाएगा? अल सल्वाडोर। लाइट हाउस परियोजना का संबंध किससे है? लाइट हाउस परियोजना का संबंध देखा जाए तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा पर्यावरण अनुकूल मजबूत घर प्रदान करने से। ऑप्शन आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है कि भारत सरकार द्वारा कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के रजिस्ट्रेशन हेतु किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा कोवी यानी कोविन हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश में फ्रीडम पाइन एप्पल अभियान चर्चा में रहा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी ताइवान। क्या हो जाएगा? ताइवान। हाल ही में ईरान के किस देश को फर, फर्जाबाद बी गैस परियोजना से बाहर किया गया है? तो ये किया गया है भारत। क्या हो जाएगा? भारत आपका उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न क्या है, एक दो सौ चार नंबर, इसको अच्छे से देखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ मिलकर के anti torpedo defence system SEAD पर कार्य करने का निर्णय लिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इजराइल। क्या हो जाएगा? इजराइल। हाल ही में किस प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक ने भारतीय सेना के उपयोग हेतु सोलर हीटेड टेंट का आविष्कार किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option D Soman Wangchuk. Soman sorry Soman Wangchuk. किस मंत्रालय द्वारा सेहत ओपीडी पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो ये लॉन्च किया गया है रक्षा मंत्रालय। क्या हो जाएगा? रक्षा मंत्रालय। अगला प्रश्न है कि जैस्मिन हैरिसन हाल ही में अटलांटिक महासागर को पार करने वाले विश्व के सबसे कम उम्र की महिला बनी है, उनका संबंध किस देश से है? तो उनका संबंध देखा जाए तो ऑप्शन बी हो जाएगा ब्रिटेन से। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य ने महिलाओं के टीकाकरण के लिए स्पेशल पिंक बूथ की शुरुआत किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। हाल ही में यूएई के भारतीय मूल के किस व्यक्ति को अबुधाबी के शीर्ष नागरिक सम्मान से पुरस्कृत किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option A Yusuf Ali. Yusuf Ali. गणतंत्र दिवस 2021 की परेड में किस देश के सैनिक दस्ते को शामिल किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी बांग्लादेश। क्या हो जाएगा? बांग्लादेश। देश का पहला बुद्धिस्ट थीम पार्क किस राज्य में बनाया गया है? तो ये बनाया गया है मध्य प्रदेश में। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में। हाल ही में किस देश ने पेरिस जलवायु समझौते में पुनः शामिल होने का निर्णय लिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अमेरिका। क्या हो जाएगा? अमेरिका उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस समाचार पत्र को चैंपियन, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि हाल ही में कहता है किस हाल ही में किस समाचार पत्र को champion publisher of the year 2020 का खिताब दिया गया है? तो ये दिया गया है, आप सब लोग याद रखिएगा, option A the Hindu group. The Hindu group. किस राज्य में धसान नदी पर अर्जुन सिंचाई परियोजना का निर्माण किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। आवास एवं शहरी मामलों के मंत्रालय द्वारा हाल ही में जारी नगरपालिका प्रदर्शन सूचकांक 2020 में किसे प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है, तो आप सब लोग याद रखिएगा इंदौर। क्या हो जाएगा? इंदौर आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि इसरो ने किस अंतरिक्ष एजेंसी के सहयोग से पृथ्वी प्रणाली वेधशाला विकसित करने का निर्णय लिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नासा। क्या हो जाएगा? नासा। किस राज्य किस राज्य सरकार ने वर्ष 2021 को शिक्षा के वर्ष के रूप में घोषित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। हाल ही में किस राज्य के तीन राष्ट्रीय उद्यानों में नाइट सफारी की शुरुआत की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश।
चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है कि किस देश के भूवैज्ञानिक ने पृथ्वी पर एक दशमलव छः बिलियन वर्ष पुराने की पुराने पानी की खोज किया गया है? तो इसका आंसर क्या होगा बताइएगा। तो देखिए इसका आंसर आप सभी लोग का हो जाएगा ऑप्शन सी, कनाडा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कनाडा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में ई वाई द्वारा जारी अक्षय ऊर्जा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है तीसरा स्थान। क्या हो जाएगा? तीसरा स्थान। I Q air संस्था द्वारा जारी विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2020 के अनुसार दुनिया के सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में नई दिल्ली का स्थान क्या है? तो नई दिल्ली का स्थान देखा जाए तो दसवें स्थान पर है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। हाल ही में कौन सा देश 2021 में भारत का शीर्ष व्यापार भागीदारी देश बन गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, चीन उत्तर हो जाएगा। हाल ही में जापान ने किस देश के सहयोग से पूरे कोयले से हाइड्रोजन उत्पादन शुरू किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, ऑस्ट्रेलिया। क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ द्वारा चैंपियंस और दिग्गज समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है मैरी कॉम। क्या हो जाएगा? Mary Kom. अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने किस राज्य में वेनेडियम के भंडार की खोज किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, अरुणाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। हाल ही में Indo Korean defensive sorry Indo Korean friendship park का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है ऑप्शन डी हो जाएगा नई दिल्ली में। कहाँ पर? नई दिल्ली में। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है कि नई दिल्ली नई दिल्ली में आयोजित I S S F world cup में 25 मीटर एयर पिस्टल में किसने स्वर्ण पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक देखा जाए तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा चिंकी यादव। क्या हो जाएगा? चिंकी यादव। किस वर्ष तक भारत सरकार ने ब्रॉडगेज मार्गों पर 100 प्रतिशत विद्युत विद्युतीकरण का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 2023। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस संगठन ने श्वास नामक ऑक्सीजन कंसंट्रेटर विकसित किया गया है? तो ये किया गया है ऑप्शन सी इसरो। क्या हो जाएगा? इसरो। अगला प्रश्न है कि भारतीय कंपनी क्लीन मैक्स ने 100 प्रतिशत नवीनीकरणीय ऊर्जा के लक्ष्य की प्राप्ति हेतु किसे आ, किसके साथ समझौता किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी फेसबुक। क्या हो जाएगा? फेसबुक। अगला प्रश्न है कि भारत का पहला vertical tower vertical tower forest माना फॉरेस्टा कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है आपका बंगलुरु में। कहाँ पर? बंगलुरु में। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी द्वारा किस महासागर में पहली बार जीनोम मैपिंग परियोजना की शुरुआत किया जाएगा? तो ये किया जाएगा ऑप्शन ए हिंद महासागर। हिंद महासागर। नीति आयोग द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है कर्नाटक को। कर्नाटक को। किसानों की आय को दुगना करने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार द्वारा किसान कल्याण मिशन की शुरुआत की गई है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। हाल ही में किस राज्य में फ्रूट केक आंदोलन चर्चा में रहा है? तो ये चर्चा में रहा है, आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए महाराष्ट्र।
अगला प्रश्न है कि निमोनिया के कारण बढ़ते मृत्यु दर का कम आ, कम करने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार के द्वारा सांस अभियान की शुरुआत की गई है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। फरवरी 2021 में मिस्र में आयोजित पुरुष हैंडबॉल विश्व चैंपियनशिप का खिताब किस देश ने जीता है? तो ये जो जीता गया है ऑप्शन सी डेनमार्क के द्वारा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने भांग की व्यापारिक खेती को अनुमति देने की घोषणा किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश। अगला प्रश्न है किस देश ने पहली बार पानी के अंदर स्पेस टेलीस्कोप को स्थापित किया है जो न्यूट्रॉनों की खोज करेगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी रूस। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय नौसेना ने किस स्कॉर्पियन पनडुब्बी को नौसेना में शामिल किया है जिसे साइलेंट किलर के नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option C INS Karanj, INS Karanj. अगला प्रश्न है कि एससीओ सदस्य देशों द्वारा पॉपी एंटी टेरर 2021 युद्धाभ्यास का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो यह किया जाएगा पाकिस्तान। क्या हो जाएगा? पाकिस्तान। हाल ही में IUCN ने किस संकटग्रस्त प्रजाति को रेड लिस्ट की सूची में शामिल किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अफ्रीकी हाथी। क्या हो जाएगा? अफ्रीकी हाथी। हाल ही में एशिया के सबसे बड़े एयर शो एयरो इंडिया 2021 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है आपका बंगलुरु में। कहाँ पर? बंगलुरु में। अगला प्रश्न है कि हाल ही में प्रारंभ की गई योजना मिशन इंद्रधनुष 3.0 का संबंध किससे है? तो यह संबंध जो है आपका टीकाकरण के विस्तार से है। ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस देश ने पहली बार अंतरिक्ष में सैन्य अभ्यास एस्टर एक्स का आयोजन किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी फ्रांस। अगला प्रश्न है किस सीआरपीएफ महिला कर्मियों की टुकड़ी को पहली बार विशेष कमांडो फोर्स कोबरा में शामिल किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी चौंतीसवीं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश की पर्वतारोही तसांग इन हंक ने दुनिया में सबसे तेज एवरेस्ट पर चढ़ाई करने का रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option B Hong Kong, Hong Kong. हाल ही में किस राज्य सरकार ने नई पर्यटन नीति 2021 से 25 की घोषणा किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी गुजरात। क्या हो जाएगा? गुजरात। अगला प्रश्न है कि भारत ने किस देश के साथ मिलकर के वर्ष 2021 की पर्यावरण वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, क्या हो जाएगा? फ्रांस। फ्रांस उत्तर हो जाएगा। किस राज्य की पुलिस ने कोविड नाइन्टीन महामारी सॉरी कोविड नाइन्टीन मरीजों को आवश्यक, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मिट गया है, सामग्री लिखा गया है, ऐसा लग, लग रहा है, सामग्री की पूर्ति हेतु मिशन हौसला की शुरुआत किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी उत्तराखंड। क्या हो जाएगा? उत्तराखंड। आईसीसी द्वारा जून 2021 को जारी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रैंकिंग में किस महिला खिलाड़ी को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है ऑप्शन ए शेफाली वर्मा, शेफाली वर्मा। निम्नलिखित में से किस संस्था ने एस सॉरी एमएसएमई के लिए श्वास और आरोग्य ऋण योजना की शुरुआत किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिडबी, सिडबी उत्तर हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किसके द्वारा ऑक्सीजन संकट से निपटने के लिए ऑक्सीजन रिसाइकलिंग सिस्टम शुरू किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी भारतीय सेना। भारतीय सेना। किस देश के राष्ट्रपति को अफ्रीका सर्वोच्च पुरस्कार इब्राहिम प्राइज से सम्मानित किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए नाइजर। अगला प्रश्न है कि हाल ही में सिपरी द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार 2016-20 के दौरान दुनिया का सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option D USA. USA. Levy Institute द्वारा जारी कोविड 19 रिस्पांस इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है छियासी नंबर का, छियासी नंबर का। किस भारतीय राजनेता को global energy and environmental leadership award से सम्मानित किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी। किस राज्य सरकार द्वारा मिशन ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस योजना की शुरुआत किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र। बीमा के क्षेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश की सीमा को यानी सीमा उनचास प्रतिशत से बढ़ा करके कितना कर दिया गया है? तो ये कर दिया गया है चौहत्तर प्रतिशत। क्या हो जाएगा? चौहत्तर प्रतिशत। दो हज़ार बीस इक्कीस के आर्थिक सर्वेक्षण का थीम क्या था? तो थीम याद रखिएगा सेविंग लाइट्स एवं लवलीहुड्स हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री को पद्म विभूषण पुरस्कार 2021 के सम्मानित किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए जापान। क्या हो जाएगा? जापान। विश्व स्वास्थ्य संगठन की अगुवाई में कोवैक्स योजना के तहत मुफ्त कोविड टीके को प्राप्त करने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी घाना। क्या हो जाएगा? घाना। हाल ही में कौन देश के सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी आयशा अजीज। आयशा अजीज। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा भूमि से जुड़े विवादों को कम करने के लिए 16 अंकीय यूनिक कोड जारी किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश। मैं दो बार रिपीट कर रहा हूं ताकि आपको आंसर याद हो पाए, ठीक है। विदेशी निवेश को आकर्षित करने के उद्देश्य से हाल ही में किस देश के द्वारा नई नागरिकता नीति लागू की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी संयुक्त अरब अमीरात। संयुक्त अरब अमीरात। Syed Mushtaq Ali T twenty trophy दो हज़ार इक्कीस का खिताब किस टीम ने जीता है? तो ये टीम जीता गया है ऑप्शन ए तमिलनाडु। क्या हो जाएगा? तमिलनाडु। वर्ष 2021 में दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? तो ये किया जाएगा ऑप्शन डी कर्नाटक। क्या हो जाएगा? कर्नाटक। पराबैंगनी किरणों से मेट्रो कोच को सैनिटाइज करने वाली भारत की पहली मेट्रो सेवा कौन बनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लखनऊ मेट्रो। क्या हो जाएगा? लखनऊ मेट्रो। हाल ही में जारी घोषणा के अनुसार किस राज्य में फूल प्रसंस्करण केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो ये किया जाएगा कर्नाटक। क्या हो जाएगा? कर्नाटक।
आर्द्रभूमि के संरक्षण एवं प्रबंधन के लिए भारत का पहला केंद्र किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा चेन्नई। क्या हो जाएगा? चेन्नई आपका उत्तर हो जाएगा। मित्रा स्कीम की शुरुआत किस क्षेत्र के लिए की गई है? तो ये किया गया है ऑप्शन सी टेक्सटाइल। क्या हो जाएगा? टेक्सटाइल आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। किस कंपनी का आईपीओ यानी इनिशियल पब्लिक पब्लिक ऑफर जारी किया जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा option B LIC LIC. Uttarakhand में ग्लेशियर टूटने से 520 मेगावाट की तपोवन विष्णुगाड परियोजना क्षतिग्रस्त हो गई है। यह किस नदी पर निर्मित है? तो ये आपका है धौली गंगा। क्या हो जाएगा? धौली गंगा। अगला प्रश्न है कि जापान द्वारा दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर विकसित किया गया है, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है ऑप्शन सी फुगाकू। फुगाकू। किस देश ने जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए हरित पहल की शुरुआत किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सऊदी अरब। क्या हो जाएगा? सऊदी अरब। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने दुनिया का सबसे बड़ा सबसे बड़ा और शक्तिशाली अंतरिक्ष विज्ञान दूरबीन जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप विकसित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नासा। नासा। किस राज्य सरकार ने आयुष्मान भारत योजना के तहत गोल्डन कार्ड बनाने का निर्णय लिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है कि संस्कृति एवं पर्यटन मंत्रालय द्वारा हाल ही में ग्यारहवां राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो ये किया गया है आपका पश्चिम बंगाल में। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में। कौन सी भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दस हजार रन बनाने वाली पहली भा, पहली भारतीय खिलाड़ी बन गई हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मिताली राज। क्या हो जाएगा? Mithali Raj. Khelo India winter game में कौन सा राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश प्रथम स्थान पर रहा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए जम्मू कश्मीर। क्या हो जाएगा? जम्मू कश्मीर आपका यहाँ पे, एक सेकेंड, हाँ सही है। चलिए अगला प्रश्न है, किस राज्य में जलाभिषेकम जल संरक्षण अभियान को जल संरक्षण अभियान शुरू किया गया है? तो ये शुरू किया गया है मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार ने हाल ही में होशंगाबाद शहर का नाम परिवर्तन या फिर परिवर्तित कर करके क्या रखने की घोषणा किया है? तो ये रखा है नर्मदापुरम। नर्मदापुरम। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने दुनिया के पहले ऊर्जा द्वीप निर्माण करने की घोषणा किया है? तो ये किया गया है डेनमार्क। क्या हो जाएगा? डेनमार्क आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस संस्था ने कोविड नाइन्टीन के कारणों यानी कारण वर्ष 2020 को वर्ष ईयर ऑन रिकॉर्ड घोषित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विश्व पर्यटन संगठन। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने वर्ष 2030 तक दुनिया का सबसे बड़ा पवन ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने का घोषणा किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी दक्षिण कोरिया। क्या हो जाएगा? दक्षिण कोरिया। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा कोविंद फतह अभियान की शुरुआत किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए पंजाब। क्या हो जाएगा? पंजाब। स्टारलिंक परियोजना के तहत गूगल क्लाउड ने किस अंतरिक्ष एजेंसी के साथ समझौता किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्पेस एक्स।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में सऊदी अरब को पीछे छोड़ते हुए कौन सा देश भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता बन गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अमेरिका। क्या हो जाएगा? अमेरिका। हाल ही में किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने देशभक्ति बजट पेश किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दिल्ली। क्या हो जाएगा? Delhi. Dada Saheb Phalke international film festival award 2021 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया Tanhaji the unsung warrior. Option आपका बी उत्तर हो जाएगा। कौन सा संगठन हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय जलवायु शिखर सम्मेलन 2021 का सह आयोजक बन गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option B Invest India. Invest India. हाल ही में किस संस्थान ने कोविड 19 संकट के प्रति भारत की प्रतिक्रिया को मजबूत करने के लिए राष्ट्रीय फलस्वरूप प्राधिकरण के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option A IIT Delhi. IIT Delhi. बदलाव हमसे है नामक एक एकीकृत विपणन संचार अभियान किस संगठन द्वारा शुरू किया गया है? तो ये किया गया है एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के द्वारा। ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने हाल ही में किस शहर को वाटर प्लस वाटर प्लस शहर घोषित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option A Indore Madhya Pradesh. Indore Madhya Pradesh. Unicorn company बनने वाला पहला भारतीय क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option A coin D C X, coin D C X. हाल ही में किस वित्तीय संस्था ने निम्न आय वर्ष के उद्यमियों को ऋण प्रदान करने के लिए एक डिजिटल मंच यानी डिजिटल प्रयास लॉन्च किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सिडबी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सिडबी। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस वित्तीय संस्था ने निम्न आय वर्ग के उद्यमियों को ऋण प्रदान करने के लिए एक डिजिटल मन, मंच डिजिटल प्रयास लॉन्च किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सिडबी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सिडबी। अगला प्रश्न है कि एक करोड़ फास्टैग उपयोगकर्ताओं को पंजीकृत करने वाला भारत का पहला बैंक कौन सा बन गया है? तो भारत का पहला बैंक देखा जाए तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा पेटीएम, पेटीएम पेमेंट्स बैंक हो जाएगा। ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। उड़ीसा के गोपालपुर के विरासत तट बंदरगाह का दौरा करने वाला भा, पहला भारतीय नौसेना जहाज कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी आईएनएस खरंज। अगला है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम द्वारा आविष्कार को पेमेंट सॉरी पेटेंट देने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी दक्षिण अफ्रीका। माफ कीजिएगा। हाल ही में किस राज्य ने I A I game changer award दो हज़ार इक्कीस जीता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? तेलंगाना। तेलंगाना आपका उत्तर हो जाएगा।
हाल ही में राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस किस तिथि को मनाया गया है, बताइएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी एक अगस्त को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में लेबनान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो लेबनान के देखा जाए तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा नजीम की नजीम मिकाती हो जाएगा, नजीम मिकाती। हाल ही में किस खेल से खिलाड़ी नंदू नाटेकर का निधन हुआ है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बैडमिंटन। क्या हो जाएगा? बैडमिंटन आपका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में आनुवंशिक रूप से संशोधित गोल्डन राइस के उत्पादन को मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए फिलीपींस। क्या हो जाएगा? फिलीपींस। हाल ही में कौन दिल्ली पुलिस के नए कमिश्नर बने हैं? तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी राकेश अस्थाना। क्या हो जाएगा? राकेश अस्थाना। प्रतिवर्ष विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 28 जुलाई को, 28 जुलाई को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री देखा जाए तो आपका 107 का उत्तर हो जाए, सॉरी 307 का उत्तर आपका सी हो जाएगा, बसवराज बोम्बई हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। प्रतिवर्ष विश्व हेपेटाइटिस दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 28 जुलाई को, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के महानिदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? तो ये किए गए हैं नासिर कमल। क्या हो जाएगा? नासिर कमल। अगला प्रश्न है कि drink from tap, drink from tap project शुरू करने वाला पहला शहर कौन सा बन गया है? तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी पूरी उड़ीसा। अगला प्रश्न है कहाँ स्थित रामप्पा मंदिर को यूनेस्को ने विश्व धरोहर में शामिल किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी तेलंगाना हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तेलंगाना। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष किस तारीख को सीआरपीएफ का स्थापना दिवस मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ऑप्शन सी 27 जुलाई को। कौन तारीख को? 27 जुलाई को। किस राज्य सरकार ने हाल ही में शिक्षा के क्षेत्र में आपदा प्रबंध को अनिवार्य विषय बनाने का घोषणा किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उड़ीसा। क्या हो जाएगा? उड़ीसा आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। हाल ही में कौन भारतीय कारोबारी अबू धाबी के सर्वोच्च कारोबारी बोर्ड के उपाध्यक्ष बने हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी यूसुफ अली। क्या हो जाएगा? यूसुफ अली। टोक्यो ओलंपिक में किस देश के खिलाड़ी यांग कियान ने पहला स्वर्ण पदक जीता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए चीन। चीन उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। हाल ही में भारतीय खेल सम्मान में किसे वर्ष 2019 के लिए सर्वश्रेष्ठ दिव्यांग खिलाड़ी का पुरस्कार मिला है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रमोद भगत। क्या हो जाएगा? प्रमोद भगत। प्रतिवर्ष पूरे भारत में कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 26 जुलाई को। कौन सी तारीख को? 26 जुलाई को। हाल ही में भारत के सबसे उम्रदराज छात्रा भागीरथी अम्मा का निधन कितने वर्ष की उम्र में हो गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 107 वर्ष की, 107 वर्ष की। हाल ही में आई ए I F F महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर 2020-21 का पुरस्कार किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है ऑप्शन बी यानी नग, नग्न गोम बाला देवी, ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। ए I F F पुरुष football footballer of the year 2020-21 का पुरस्कार किसने जीता है? तो ये पुरुष में पूछा गया है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी संदेश झिंगन हो जाएगा। प्रतिवर्ष पूरे भारत में राष्ट्रीय प्रसारण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका तेईस जुलाई को। दोस्तों आप सभी लोग को अगर वीडियो अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आप सब लोग सपोर्ट करेंगे तभी मैं ऐसे आगे का वीडियो लेकर के आऊँगा। ठीक है, तो लाइक कर दिया कीजिए, आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बन जाता है। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष विश्व मस्तिष्क दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका बाईस जुलाई को, बाईस जुलाई को। हाल ही में किस शहर में दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड स्टील स्टील पैदल यात्री पुल खुला है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम हो जाएगा। हाल ही में कौन हैती के नए प्रधानमंत्री बने हैं? हैती के, तो आपका उत्तर ये हो जाएगा एरियल हेनरी, एरियल हेनरी। किस देश को वर्ष 2032 के ओलंपिक खेलों की मेजबानी मिली है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया। क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया। हाल ही में कौन पेरू के नए प्रधान पेरू के राष्ट्रपति बने हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा option A C Pedro Castillo, Pedro Castillo. अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस संस्थान ने ऑक्सीजन को बचाने हेतु एमिलैक्स नाम की ऑक्सीजन राशनिंग उपकरण विकसित किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए आईआईटी रोपड़। क्या हो जाएगा? आईआईटी रोपड़। केंद्र सरकार ने हाल ही में किस शहर में भारत का पहला भारतीय विरासत संस्थान बनाने का फैसला किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी नोएडा। हाल ही में आईओई आईओसी ने किस राज्य के मथुरा रिफाइनरी में भारत का पहला ग्रीन हाइड्रोजन संयंत्र लगाने की घोषणा किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है कि हाल ही में ब्लॉकचेन तकनीक का उपयोग कर शैक्षिक दस्तावेज जारी करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी महाराष्ट्र हो जाएगा। हाल ही में एचसीएल कंपनी के नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो याद रखिएगा सी विजय कुमार, सी विजय कुमार आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है किस गोल गोलकीपर को मरणोपरांत मोहन बगान रत्न सम्मान दिया गया है? तो ये दिया गया है, आप याद रखेंगे ऑप्शन डी रणजीत सिंह। क्या हो जाएगा? रणजीत सिंह। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 20 जुलाई को, 20 जुलाई को। किस राज्य ने मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना शुरुआत किया है? तो ये किया गया है राजस्थान के द्वारा, राजस्थान के द्वारा। हाल ही में कौन भारतीय मूल की महिला अमेरिकी श्रम विभाग सॉलिसिटर बनी है? तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी सीमा नंदा। क्या हो जाएगा? सीमा नंदा। हाल ही में कांस फिल्म फेस्टिवल 2021 में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी टाइटेन। क्या हो जाएगा? टाइटेन उत्तर हो जाएगा।
हाल ही में जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट का नाम बदल करके क्या रखा गया है? तो नाम रखा गया है ऑप्शन बी जम्मू और कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 18 जुलाई को। कौन सी तारीख को? 18 जुलाई को। अगला प्रश्न है किस शहर में भारत का पहला राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र बनेगा? तो ये बनेगा आपका पटना में, बिहार में। हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व दानिश सिद्दीकी का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो वह देखा जाए तो एक प्रकार के पत्रकार थे। ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका ऑप्शन सी 17 जुलाई को, 17 जुलाई को। हाल ही में घोषणा अनुसार किस शहर में भारत की पहली पॉड टैक्सी चलेगी? पॉड टैक्सी चलेगी तो आपका उत्तर बी हो जाएगा नोएडा। क्या हो जाएगा? नोएडा। हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति रहे ममनून हुसैन का निधन हो गया है? तो याद रखिएगा पाकिस्तान। क्या हो जाएगा? पाकिस्तान। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 344, हाल ही में इजराइल में दूतावास खोलने वाला पहला खाड़ी देश कौन बन रहा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी यूएई। क्या हो जाएगा? यूएई। किस राज्य की सरकार ने इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी योजना लॉन्च किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी कर्नाटक। क्या हो जाएगा? कर्नाटक। हाल ही में केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों का महंगाई भत्ता 17% से बढ़ा करके कितना कर दिया है? तो ये कर दिया है 28%। क्या हो जाएगा? 28%। हाल में भारत का पहला ग्रेन एटीएम किस शहर में खुला है? तो ये खुला है आपका गुरुग्राम में। कहाँ पर? गुरुग्राम में। प्रतिवर्ष विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ऑप्शन बी 15 जुलाई को। कौन सी तारीख को? 15 जुलाई को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में एनटीपीसी को किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा सोलर पार्क स्थापित करने को मंजूरी मिला है? तो ये मिला है गुजरात। क्या हो जाएगा? गुजरात। अगला प्रश्न है कि ओलंपिक में जिम्नास्टिक के जज चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी दीपक काबरा। याद रखिएगा दीपक काबरा। किस देश को वर्ष 2023 के बी डब्ल्यू एफ सुदीरमन कप की मेजबानी मिली है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी चीन उत्तर हो जाएगा। किस देश को वर्ष 2026 की विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप की मेजबानी मिली है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए भारत। अगला प्रश्न है कि हाल ही में नेपाल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो नेपाल के देखा जाए तो शेर बहादुर देउबा हो जाएगा, शेर बहादुर देउबा। हाल ही में जुलाई 2021 के लिए आईसीसी महिला player of the month award किसे मिला है? तो ये मिला है आपका option D Stafanie Taylor, Stafanie Taylor. हाल ही में जुलाई 2021 के लिए आईसीसी पुरुष player of the month award किसे मिला है? तो ये मिला है option A Shakib Al Hasan, Bangladesh. क्या हो जाएगा? बांग्लादेश उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा।
हाल ही में किस राज्य की सरकार ने आस्था और संस्कृति के संरक्षण हेतु नया विभाग सृजित करने का घोषणा किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी असम आपका सही उत्तर हो जाएगा। किस खेल से संबंधित पूर्व खिलाड़ी यशपाल शर्मा का निधन हुआ है? तो याद रखिएगा क्रिकेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? क्रिकेट। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 12 जुलाई को, 12 जुलाई को। हाल ही में किस देश के खिलाड़ी महमूदुल्लाह रियाद ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लिया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बांग्लादेश। क्या हो जाएगा? बांग्लादेश। हाल ही में किस टीम ने यूरो कप 2020 का खिताब जीता है? तो ये जीता है आपका ऑप्शन सी इटली। क्या हो जाएगा? इटली। हाल ही में किस भारतीय मूल के खिलाड़ी ने विंबलडन 2021 में जूनियर एकल का खिताब जीता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए समीर बनर्जी। क्या हो जाएगा? समीर बनर्जी। हाल ही में किस टीम ने वर्ष 2021 की कोपा अमेरिका फुटबॉल प्रतियोगिता जीता है? तो याद रखिएगा ऑप्शन बी हो जाएगा अर्जेंटीना। क्या हो जाएगा? अर्जेंटीना। हाल ही में किस शहर में भारत के पहले निजी तरलीकृत प्राकृतिक गैस सुविधा संयंत्र उद्घाटन हुआ है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी नागपुर। क्या हो जाएगा? नागपुर। प्रतिवर्ष विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 11 जुलाई को। 11 जुलाई को आपका ये मनाया जाता है। हाल ही में किस शहर में भारत का पहला क्रिप्टो गेमिक गाइन खुला है? क्रिप्टो गेमिक गेमिक गाइन खुला है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी देहरादून। क्या हो जाएगा? देहरादून। किस अभिनेत्री ने द प्रेगनेंसी बाइबल नामक पुस्तक लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है करीना कपूर खान। ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किसने वर्ष 2021 की स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी प्रतियोगिता जीती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जाइला आवंत गार्डे हो जाएगा। हाल ही में बासिल राजपक्षे, याद रखिएगा बासिल राजपक्षे किस देश के नए वित्त मंत्री बने हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी श्रीलंका। क्या हो जाएगा? श्रीलंका। किस देश ने हाल ही में अब तक का सबसे ऊंचा इक्कीस दशमलव एक छह मीटर रेत का महल बनाया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी डेनमार्क। उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। हाल ही में अमेजोन ने भारत के किस शहर में अपना पहला डिजिटल केंद्र स्थापित किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी सूरत। क्या हो जाएगा? सूरत। भारतीय सेना ने हाल ही में किस अभिनेत्री के नाम पर अपनी एक फायरिंग रेंज का नाम रखा है? तो याद रखिएगा विद्या बालन हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में नए केंद्रीय शिक्षा मंत्री कौन बने हैं? तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री देखा जाए तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा धर्मेंद्र प्रधान। क्या हो जाएगा? धर्मेंद्र प्रधान। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे वीरभद्र सिंह का सत्तासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश। हाल ही में किस खेल से संबंधित पूर्व भारतीय खिलाड़ी केशव चंद्र दत्त का पंचानवे वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? तो याद रखिएगा हॉकी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हॉकी।
प्रतिवर्ष विश्व चॉकलेट दिवस कब मनाया जाता है? चॉकलेट दिवस तो याद रखिएगा सात जुलाई को, ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व दिलीप कुमार का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका 376 का बी हो जाएगा, अभिनेता थे, ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में कर्नाटक का नया राज्यपाल किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है थावर चंद्र गहलोत हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। किस देश ने हाल ही में बेहतर मौसम पूर्वानुमान हेतु एक नया उपग्रह F Y three E launch किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी चीन आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। हाल ही में मणिपुर का नया राज्यपाल कौन बना है? तो मणिपुर का राज, नया राज्यपाल देखा जाए तो आपका ला गणेशन हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हाल ही में महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाली खिलाड़ी कौन बन गई हैं? तो उस खिलाड़ी का नाम है ऑप्शन सी मिताली राज, भारत की हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर तीन सौ इक्यासी, हाल ही में कौन ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले भारत की पहली महिला तैराकी कौन बनी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी माना पटेल। क्या हो जाएगा? माना पटेल। किस शहर में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनेगा? तो ये बनेगा आपका जयपुर में। कहाँ पर? जयपुर में। केंद्र सरकार ने हाल ही में एलआईसी चेयरमैन की सेवानिवृत्ति उम्र बढ़ा करके कितना कर दिया है? तो याद रखिएगा बासठ वर्ष कर दिया है, ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में त्रिपुरा के नए लोकायुक्त कौन नियुक्त किए गए हैं? तो ये नियुक्त किए गए हैं option A K N Bhattacharya, K N Bhattacharya. हाल ही में टोक्यो पैरालंपिक खेल के उद्घाटन समारोह में मरियप्पन थंगावेलू की जगह भारतीय दल का नया ध्वजवाहक कौन बना है? तो ये बना है option B tank sorry Tek Chand. क्या हो जाएगा? टेक चंद आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। हाल ही में कौन उत्तराखंड के ग्यारहवें मुख्यमंत्री बने हैं? तो उत्तराखंड के पूछा गया है तो आपका पुष्कर सिंह धामी हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। डब्ल्यू एच ओ ने हाल ही में किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया है? मलेरिया मुक्त, तो आपका उत्तर बी हो जाएगा चीन। क्या हो जाएगा? चीन आपका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में कौन भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख बने हैं? तो उप प्रमुख देखा जाए तो आपका विवेक राम चौधरी हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है थ्री एटी नाइन, हाल ही में कौन भारतीय मूल के शतरंज खिलाड़ी दुनिया के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अभिमन्यु मिश्रा हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष नेशनल चार्टर्ड अकाउंटेंट डे कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका ऑप्शन ए उनतीस जून को, उनतीस जून को। कौन सा राज्य हाल ही में भारत का पहला रेबीज मुक्त राज्य बन गया है? तो इसका आंसर याद रखिएगा गोवा हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में सभी प्रारूपों में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली सबसे कम उम्र का क्रिकेटर कौन बनी है? तो इसका आंसर याद रखिएगा शेफाली वर्मा, शेफाली वर्मा। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष विश्व क्षुद्रग्रह दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका ऑप्शन सी तीस जून को, तीस जून को।
अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष विश्व सोशल मीडिया दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका ऑप्शन ए 30 जून को। क्या हो जाएगा? 30 जून को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन Indian Federation of United National sorry Nation Association के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं, कौन? तो याद रखिएगा शंभुनाथ श्रीवास्तव, शंभुनाथ श्रीवास्तव। हाल ही में कौन डोप टेस्ट में फेल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बनी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी शकुंतला राव। क्या हो जाएगा? शकुंतला राव। हाल ही में भारत ने किस आधुनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option B Agni prime, Agni prime. हाल ही में हाल ही में व्हाट्सएप सॉरी व्हाट्सएप ने किसे भारत में अपने भुगतान कारोबार कारोबार का मुख्य नियुक्त किया है, प्रमुख नियुक्त किया है? इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी मनीष महात्मे, मनीष महात्मे। हाल ही में ट्विटर इंडिया के नए शिकायत अधिकारी कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विनय प्रकाश। क्या हो जाएगा? विनय प्रकाश। अगला प्रश्न है, केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई के विशेष निदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? तो याद रखिएगा आपका प्रवीण सिन्हा हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में जापान का फुकुओका ग्रैंड पुरस्कार किसे सम्मानित किया गया है? तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा पी साईनाथ, पी साईनाथ। हाल ही में किस राज्य का रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य भारत का बावनवां बाघ अभ्यारण्य बन गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी राजस्थान। क्या हो जाएगा? राजस्थान। हाल ही में मेढक की एक नई प्रजाति यानी यूफ्लैक्टिस कहाँ खोजी गई है? तो ये खोजा गया है ऑप्शन डी केरल में। कहाँ पर? केरल में। अगला प्रश्न है कि 29 जून 2021 को कौन सा दिवस मनाया गया है? तो ये मनाया गया है आपका राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस, राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस। हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने पहले विकलांग अंतरिक्ष यात्री को नियुक्त करने का निर्णय लिया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, आ, क्या हो जाएगा? European space agency. अगर आप सभी लोग यहाँ तक पहुँच गए हैं तो रियली बता रहे हैं कि आपको कोई पीछे नहीं छोड़ेगा, क्योंकि आप सभी लोग मेहनत कर रहे हैं। मेहनत करने वाले को सफलता मिलती है, थोड़ा लेट से ही मिलती है लेकिन मिलती है ज़रूर। याद रखिएगा 400 तक आप पहुंच गए हैं, आपको 800 तक पहुंचना है। याद रखिएगा 2 से 4 बार आपको देखना है, तभी आपको क्वेश्चन याद होगा। हाल ही में जारी वर्ष 2021 की रिपोर्ट के मुताबिक कौन सा शहर काम, कामगारों के लिए दुनिया का सबसे महंगा शहर बना है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी अस, अस, अश्गाबात तुर्कमेनिस्तान हो जाएगा। युवा पीएम योजना किस मंत्रालय की पहल है? तो ये देखा जाए तो आपका शिक्षा मंत्रालय की पहल है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। किस देश ने हाल ही में टेलीविजन पर जंक फूड के विज्ञापन दिखाने पर रोक लगा दिया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी ब्रिटेन। क्या हो जाएगा? ब्रिटेन। हाल ही में ओलंपिक एक कट में प्रवेश करने वाले पहले भारतीय तैराक कौन बने हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी साजन प्रकाश, साजन प्रकाश। नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लैंगिक समानता सूचकांक 2020-21 में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है ऑप्शन सी छत्तीसगढ़। क्या हो जाएगा? छत्तीसगढ़।
संजय कोठारी के स्थान पर केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सीवीसी कौन नियुक्त किए गए हैं? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका बी हो जाएगा सुरेश एन पटेल, सुरेश एन पटेल। दिल्ली खेल विश्वविद्यालय की पहली कुलपति कौन बनी है? तो याद रखिएगा कर्णम मलेश्वरी हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। देश में खिलौने के निर्माण के विकास को बढ़ावा देने के लिए किस मंत्रालय के द्वारा टॉयकथॉन 2021 की शुरुआत किया गया है? तो आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी शिक्षा मंत्रालय, कपड़ा मंत्रालय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। याद रखिएगा डी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में जारी रिपोर्ट के मुताबिक कौन 100 साल में दुनिया के सबसे बड़े दानवीर बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जमशेद जी, जमशेद जी टाटा हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने बिटकॉइन को वैध मुद्रा का दर्जा दिया है? तो आंसर हो जाएगा option C El Salvador, El Salvador. One plus के बियरेबल्स श्रेणी के लिए ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए हैं? तो याद रखिएगा ऑप्शन सी जसप्रीत बुमराह, जो इंडिया क्रिकेट टीम के बॉलर हैं। फुटबॉल एसोसिएशन की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो आंसर हो जाएगा option A Debbie Hewitt, Debbie Hewitt. हाल ही में किस राज्य में दुनिया का पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित रबर प्लांट लगाया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी असम। क्या हो जाएगा? असम आपका उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस क्रिकेट टीम ने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2021 की पहली ट्रॉफी या फिर ट्रॉफी जीती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी न्यूजीलैंड। क्या हो जाएगा? न्यूजीलैंड। इजराइल के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है ऑप्शन ए आ, क्या हो जाएगा? नफ्ताली बेनेट। नफ्ताली बेनेट आपका उत्तर हो जाएगा। किस राज्य की सरकार ने मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना शुरुआत किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी बिहार आपका उत्तर हो जाएगा। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने शुक्र ग्रह पर अपना पहला ऑर्बिटर इनविजन भेजने की घोषणा किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी इस यूरोपियन स्पेस एजेंसी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है, आप याद रखिएगा, तेईस जून को। ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में भारतीय वायुसेना में शामिल होने वाले जम्मू कश्मीर की पहली महिला फाइटर पायलट कौन बनी है? तो आंसर हो जाएगा चार सौ चौबीस का ऑप्शन डी यानी मावा सूदन हो जाएगा। हाल ही में फ्रेंच ओपन 2021 का पुरुष एकल खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है आपका ऑप्शन बी नोवाक जोकोविच हो जाएगा। ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में फ्रेंच ओपन 2021 का महिला एकल खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है आपका यानी बारबोरा क्रेजिकोवा, बारबोरा क्रेजिकोवा। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ऑप्शन ए तेईस जून को, तेईस जून को। हाल ही में किस अफ्रीकी देश में स्थित ज्वालामुखी निरागोंगो में विस्फोट के कारण शहर को खाली करना पड़ा? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा कांगो गणराज्य। क्या हो जाएगा? कांगो गणराज्य। हाल ही में जारी वर्ष 2021 के वैश्विक शांति सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो स्थान कौन सा मिला है? तो एक सौ पैंतीसवां। क्या हो जाएगा? एक सौ पैंतीसवां।
हाल ही में, एक सेकेंड थोड़ा सा रुकिएगा, हाल ही में जारी ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स 2021 में किस शहर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑकलैंड। क्या हो जाएगा? ऑकलैंड। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसे भारत का नया चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अनूप चंद्र पांडे। अनूप चंद्र पांडे। निम्नलिखित में से किस संस्था ने दुनिया की सबसे लंबी अंडर सी केबल परियोजना के निर्माण की योजना बनाई है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी गूगल आपका सही उत्तर हो जाएगा। ओलंपिक में हिस्सा लेने वाली पहली ट्रांसजेंडर एथलीट कौन बनी है? तो याद रखिएगा लॉरेन लॉरेल हबर्ट हो जाएगा ऑप्शन आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा। सड़सठवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में किस राज्य की फिल्म वाटर बारियल को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड दिया गया है? तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश। प्रतिवर्ष विश्व संगीत दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका ऑप्शन सी 21 जून को। 21 जून को। हाल ही में प्रारंभ सेग परियोजना का संबंध किस मंत्रालय से है? उस मंत्रालय का नाम है ऑप्शन डी सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय। ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस अफ्रीकी देश में सेना द्वारा राष्ट्रपति एवं प्रधानमंत्री को गिरफ्तार कर तख्ता पलट करने का प्रयास किया गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी माली आपका उत्तर हो जाएगा। किस भारतीय मूल की महिला ने वर्ष 2021 का यूरोपीय आविष्कारक पुरस्कार जीता है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वर्षा सिंह। वर्षा सिंह। हाल ही में किस बैंक ने कवच व्यक्तिगत ऋण योजना की शुरुआत किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सिडबी बैंक। क्या हो जाएगा? सिडबी बैंक। हाल ही में किस संस्था के द्वारा देश के पहले नैनो यूरिया लिक्विड को लॉन्च किया गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एफको। एफको यानी I F F C O हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति कनाडा के उच्चतम न्यायालय में प्रथम अश्वेत न्यायमूर्ति बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी महमूद जमाल हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एनीमिया मुक्त भारत सूचकांक 2020-21 में रैंकिंग में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश। हाल ही में किस राज्य ने महिलाओं के टीकाकरण के लिए स्पेशल पिंक बूथ की शुरुआत किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश। क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? आपको पता होगा योग दिवस आपका 21 जून को मनाया जाता है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। हाल ही में चर्चित पुस्तक होम इन द वर्ल्ड के लेखक कौन है? तो याद रखिएगा आपका प्रो अमर्त्य सेन हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। बिहार के किस नदी पर डगमारा जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोसी। क्या हो जाएगा? कोसी। प्रतिवर्ष विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है?
तो ये मनाया जाता है ऑप्शन सी 20 जून को। कौन तारीख को? 20 जून को। निम्न में से किस देश में बर्ड फ्लू का H ten N three strain से संक्रमित पहले व्यक्ति का मामला सामने आया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चीन आपका उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस देश के प्रथम राष्ट्रपति रहे कैनेथ कोंडा का संतानवे वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? तो याद रखिएगा ऑप्शन बी हो जाएगा जाम्बिया। क्या हो जाएगा? जाम्बिया। किस राज्य की सरकार ने हाल ही में जहां वोट वहां वैक्सीनेशन नामक अभियान शुरू किया है? तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए दिल्ली आपका उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस अफ्रीकी देश में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा मिला है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी बोत्सवाना। अगला प्रश्न है कि हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व मिल्खा सिंह का निधन हो गया है। तो याद रखिएगा इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी धावक। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य की सरकार ने राज्य में वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड स्थापित करने का घोषणा किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए राजस्थान ने। हाल ही में दैहिंग पटकाई वन्यजीव अभ्यारण्य को किस राज्य का सातवां राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी असम आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस भारतीय अर्थशास्त्री को स्पेन सर्वोच्च सम्मान प्रिंसेस ऑफ आस्टूरियस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा अमर्त्य सेन। हाल ही में भारत ने किस देश के साथ कॉर्पोरेट सॉरी कॉर्पोरेट युद्धाभ्यास किया है? तो याद रखिएगा थाईलैंड हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2020-21 में भारत में सर्वाधिक प्रत्यक्ष विदेशी निवेश किस देश से प्राप्त हुआ है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सिंगापुर। क्या हो जाएगा? सिंगापुर। भारत के लिए डब्ल्यूटीओ मिशन में निदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आशीष चंदोरकर। आशीष चंदोरकर। हाल ही में नासा ने 2023 तक चंद्रमा पर पहला मोबाइल रोबोट भेजने की घोषणा किया है। यह रोबोट की रोवर का नाम क्या है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा वाइपर। क्या हो जाएगा? वाइपर। हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति माइक्रोसॉफ्ट के चेयरमैन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सत्या नडेला। सत्या नडेला। हाल ही में बंगाल की खाड़ी में आए चक्रवात यास का नामकरण किस देश ने किया है? तो याद रखिएगा इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी ओमान आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में देश की पहली इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी को विकसित किया जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी गुजरात उत्तर हो जाएगा। हाल ही में जारी वर्ष 2021 की विश्वदाता सूचकांक रिपोर्ट में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो भारत को देखा जाए तो चौदह नंबर का स्थान मिला है, ऑप्शन आपका डी उत्तर हो जाएगा। नमस्ते योग ऐप किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये किया गया है ऑप्शन सी आयुष मंत्रालय। क्या हो जाएगा? आयुष मंत्रालय।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन WHO के वैश्विक वायु प्रदूषण व स्वास्थ्य तकनीकी सलाहकार समूह के मानद सदस्य नियुक्त किए गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मुकेश शर्मा। मुकेश शर्मा। युवा शक्ति कोरोना मुक्ति अभियान किस राज्य की पहल है? तो किस राज्य सरकार की पहल है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। हाल ही में किसे राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का नया नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अरुण कुमार मिश्रा। अरुण कुमार मिश्रा। पर प्रतिवर्ष विश्व पवन दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है, आप सभी लोग याद रखिएगा ऑप्शन बी पंद्रह जून को, पंद्रह जून को। निम्नलिखित में से किस भारतीय को international business book of the year award 2021 से सम्मानित किया गया है? तो आंसर हो जाएगा 469 का ऑप्शन बी नितिन राकेश। क्या हो जाएगा? नितिन राकेश। शहर को पॉलीथीन मुक्त बनाने के लिए किस न, नगर निगम के द्वारा थैला बैंक की शुरुआत की गई है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लखनऊ। उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। हाल ही में किन फिल्मों के मशहूर अभिनेता संचारी विजय का 38 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कन्नड़ आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। 14 जून 2021 को नाटो शिखर सम्मेलन की इकतीसवीं औपचारिक बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है बेल्जियम में। कहाँ पर? बेल्जियम में। हाल ही में जैव प्रौद्योगिकी company my lab discovery solution के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका बी हो जाएगा अक्षय कुमार। क्या हो जाएगा? अक्षय कुमार। हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला लकड़ी से बना उपग्रह लॉन्च की, करने की घोषणा किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी न्यूजीलैंड। क्या हो जाएगा? न्यूजीलैंड। प्रतिवर्ष विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा ऑप्शन बी हो जाएगा चौदह जून को मनाया जाता है रक्तदाता दिवस, यानी वर्ल्ड ब्लड डोनर डे। हाल ही में व्यापार एवं विकास पर संयुक्त राष्ट्र संगठन की नई महानिदेशक कौन बनी है? तो याद रखिएगा ऑप्शन सी हो जाएगा रेबिका ग्रीन स्पेन हो जाएगा, ऑप्शन आप ग्रीन स्पेन हो जाएगा। हाल ही में वर्ष 2021 के पुलित्जर पुरस्कारों में किस भारतीय मूल की पत्रकार को पुरस्कार मिला है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन, याद रखिएगा क्या हो जाएगा बताइए? तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा मेघा राजगोपालन हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। 12 से 13 जून को सैंतालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया, इसकी अध्यक्षता किस देश ने किया है? तो इसकी अध्यक्षता देखा जाए तो ब्रिटेन ने किया है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। प्रतिवर्ष विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 12 जून को, 12 जून को। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है कि हाल ही में फ्रांसीसी रक्षा कंपनी थैलेस ने सॉरी थैलेस के भारत में उपाध्यक्ष और निदेशक कौन बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा 480 का। क्या दिया गया है आंसर? ऑप्शन डी हो जाएगा आशीष सरफा, आशीष सर्राफ हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे डी उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में आयोजित पी फोर जी सम्मेलन दो हज़ार इक्कीस की मेजबानी किस देश ने किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी दक्षिण कोरिया, दक्षिण कोरिया। हाल ही में इलाहाबाद हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी न्यायमूर्ति मुनेश्वर नाथ भंडारी, न्यायमूर्ति Muneshwar Nath Bhandari. English football association की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो आंसर हो जाएगा option B Debbie Habbitt, Debbie Habbitt. हाल ही में चर्चा में रहा बंदरगट्टा नेशनल पार्क का संबंध किस राज्य से है? आपको याद होगा, ऑप्शन आपका कर्नाटक हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में सोशल मीडिया कंपनी फेसबुक ने किसे भारत में अपना शिकायत अधिकारी नियुक्त किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, स्फूर्ति प्रिया, स्फूर्ति प्रिया। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने किस ग्रह के लिए वर्ष 2028 से 30 तक दो रोबोटिक मिशन लॉन्च करने की घोषणा किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी शुक्र हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि चर्चा में रहा रायमोना रिजर्व फॉरेस्ट का संबंध किस राज्य से है? तो देखा जाए तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए असम से। अगला प्रश्न है कि हाल ही में जारी पर्यावरण की स्थिति रिपोर्ट 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी 117 नंबर का, 117 नंबर का। अगला प्रश्न है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत में पहचाने गए कोरोना के वेरिएंट का नामकरण किया है। तो याद रखिएगा ए बी दोनों यानी डेल्टा और कप्पा हो जाएगा। हाल ही में H S B C India के नए सी ई ओ कौन बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option C Hitendra Dave, Hitendra Dave हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। किस रेलवे जोन ने 3.5 किलोमीटर लंबाई की सबसे लंबी मालगाड़ी वासुकी को लॉन्च किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। प्रतिवर्ष विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 8 जून को, 8 जून को। हाल ही में कौन पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस नियामक बोर्ड के अगले अध्यक्ष बने हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन आ, क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, संजीव नंदन सहाय हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। हाल ही में किस देश ने ओपन स्काई संधि से हटने का निर्णय लिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रूस आपका सही उत्तर हो जाएगा। भारत सरकार ने राष्ट्रीय पोषण अभियान के लिए किस संस्था के साथ 200 मिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी वर्ल्ड बैंक। क्या हो जाएगा? World bank. प्रतिवर्ष विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 7 जून को, 7 जून को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत में मैसेजिंग ऐप जो व्हाट्सएप के शिकायत अधिकारी कौन बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option B Paresh B Lal, Paresh B Lal. ISRO ने किस अंतरिक्ष एजेंसी के सहयोग से पृथ्वी प्रणाली वेधशाला विकसित करने का निर्णय लिया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा नासा। क्या हो जाएगा? नासा।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य की सरकार ने आर्थिक रूप से कमजोर विद्यार्थियों के लिए अनुप्रति कोचिंग योजना शुरू किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी राजस्थान। क्या हो जाएगा? राजस्थान। पाँच जून को किस थीम के साथ विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया है? तो याद रखिएगा इकोसिस्टम रिस्टोरेशन हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे सी उत्तर हो जाएगा। लगे रहिए, तैयारी करते रहिए, क्योंकि रिवीजन आपके लिए बहुत ही बेहद ज़रूरी हो जाता है। रिवीजन जितना करेंगे उतना आपका डाउट क्लियर होगा। तो अगर आप सभी लोग अभी तक जुड़े हैं तो जुड़ते रहिएगा, 800 क्वेश्चन पूरा आपको देखना है। हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने फाल्कन फाल्कन नाइन रॉकेट का उपयोग करके साठ स्टारलिंक ब्रॉडबैंड उपग्रहों को लॉन्च किया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा स्पेस एक्स। क्या हो जाएगा? Space x. जब मैं आपके लिए 800 क्वेश्चन करवा सकता हूं तो आपको तो बेहद ज़्यादा ज़रूरी है, आपको एग्जाम देना है तो आपके लिए ज़रूरी है कि मैं इसको दो से चार बार देखूं। इकतीस मई को कमिट टू क्विट विषय के साथ कौन सा दिवस मनाया गया है? तो याद रखिएगा विश्व तंबाकू निषेध दिवस हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में श्रीलंका को महत्वपूर्ण वित्तीय सहायता देने वाला पहला दक्षिण एशियाई देश कौन बन गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बांग्लादेश। हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोविड 19 के कारण अनाथ हुए बच्चों के लिए मुख्यमंत्री शिशु मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना शुरू किया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका बी हो जाएगा असम। क्या हो जाएगा? असम। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष किस तिथि को विश्व दुग्ध दिवस मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एक जून को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश की तसांग इन हंग माउंट एवरेस्ट को सबसे कम समय में फतह करने वाली महिला बन गई हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हांगकांग। क्या हो जाएगा? हांगकांग। आईपीएल 2021 के दूसरे चरण का आयोजन सितंबर अक्टूबर में कहाँ आयोजित होगा? तो ये अभी फिलहाल में चल ही रहा है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी संयुक्त अरब अमीरात हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। हाल ही में केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है, याद रखिएगा जगन्नाथ विद्याधर महापात्र हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। प्रतिवर्ष विश्व भूख दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड हंगर डे, तो याद रखिएगा ऑप्शन ए 28 मई को, 28 मई को। हाल ही में किस बॉलीवुड अभिनेता को यूएई सरकार ने गोल्डन वीजा से सम्मानित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी संजय दत्त। क्या हो जाएगा? संजय दत्त। हाल ही में किस देश ने मंगल ग्रह पर अपना पहला रोवर यानी मार्स रोवर झुरोंग को सफलतापूर्वक लैंड कराने में उपलब्धि हासिल किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चीन, आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। हाल ही में भारतीय उद्योग परिसंघ का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है आपका टीवी नरेंद्रन को, ऑप्शन आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। नागरिकों को मानसून के दौरान पेड़ लगाने के लिए सम्मानित करने हेतु किस राज्य सरकार ने अंकुर योजना शुरू किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। केंद्र सरकार ने हाल ही में किसे मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के नए ओएसडी के रूप में नियुक्त किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option C B V R Subrahmanyam, B V R Subrahmanyam. अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोविड 19 के कारण अनाथ हुए बच्चों के लिए मुख्यमंत्री कोविड बाल कल्याण योजना शुरू किया है?
तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है कि हाल ही में बशर अल असद किस देश के चौथी बार राष्ट्रपति बने हैं? तो याद रखिएगा सीरिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सीरिया। हाल ही में किस भारतीय को सामाजिक विज्ञान के क्षेत्र में स्पेन का सर्वोच्च पुरस्कार मिला है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अमर्त्य सेन। क्या हो जाएगा? अमर्त्य सेन। हाल ही में किस राज्य सरकार ने अस्पताल में बेड की ऑनलाइन बुकिंग के लिए अमृत वाहिनी ऐप लॉन्च किया है? अमृत वाहिनी ऐप, तो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा झारखंड। क्या हो जाएगा? झारखंड आपका उत्तर हो जाएगा। हाल ही में अमेजॉन के नए सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है एंडी जेसी, एंडी जेसी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति अमेरिका में वाणिज्य विभाग के महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं? कौन? तो याद रखिएगा अरुण वेंकटरमन हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हाल ही में अमेरिकन सोसाइटी ऑफ गैस्ट्रो इंटे, इंटे, इंटेस्टाइल स्टे, माफ कीजिएगा, लिखा गया है ग्रेटो स्टेनटाइलर एंडो, एंडोस्कोपी में सर्वोच्च सम्मान पाने वाले पहले भारतीय डॉक्टर कौन बन, कौन बन गए हैं? देखिए लगातार चीज़ें पढ़ते पढ़ते क्या होता है ना कि चीज़ें अच्छे से पढ़ नहीं पाता है, बस दिक्कतें हो जाता है। आप सभी लोग इसको इग्नोर कीजिएगा, बस आप सभी लोग रिवीजन करते रहिए, रिवीजन करते रहिए। डी नागेश्वर रेड्डी, डी नागेश्वर रेड्डी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स द्वारा किस भारतीय संस्था को ग्रीन ऊर्जा अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एरिडा हो जाएगा, एरिडा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में मोहाली हॉकी स्टेडियम का नाम बदल करके किनके नाम पर रखा गया है? तो ये रखा गया है बलबीर सिंह सीनियर, बलबीर सिंह सीनियर। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष विश्व थायराइड दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका ऑप्शन बी 25 मई को, 25 मई को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के मशहूर अड्डू में भारत का पहला वाणिज्य दूतावास खोला गया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन ए हो जाएगा मालदीव। क्या हो जाएगा? मालदीव। अगला प्रश्न है कि हाल ही में इजराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा option B David Barnea, David Barnea. हाल ही में केंद्रीय जांच ब्यूरो के नए निदेशक कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सुबोध कुमार जायसवाल, सुबोध कुमार जायसवाल। निम्नलिखित में से कौन हाल ही में भारतीय मूल की छात्रा ऑक्सफोर्ड छात्र संघ के अध्यक्ष बनी है? तो याद रखिएगा अनवी भूटानी, अनवी भूटानी उत्तर आपका यहाँ पे हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष भारत में राष्ट्रमंडल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है, आप सभी लोग याद रखिएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, यानी 24 मई को। अगला प्रश्न है कि फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा ऑप्शन ए भारत में। कहाँ पर? भारत में। हाल ही में किस, हाल ही में किसने मोनाको ग्रांड प्रिक्स 2021 रेस जीता है? तो आंसर हो जाएगा option A Max, Max Verstappen हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। किस राज्य की सरकार ने हाल ही में कोविड 19 से अनाथ हुए बच्चों के लिए मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना शुरुआत किया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा उत्तराखंड। क्या हो जाएगा? उत्तराखंड।
हाल ही में किसने ला लीगा दो हज़ार बीस इक्कीस का खिताब जीता है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, यानी एटले एटलेटिको मैड्रिड हो जाएगा, एटलेटिको मैड्रिड। हाल ही में किस प्रसिद्ध बास्केटबॉल खिलाड़ी को basketball of hall of fame में शामिल किया गया है? तो ये शामिल किया गया है कोबे बॉयट, कोबे ब्रायट हो जाएगा। प्रतिवर्ष विश्व कछुआ दिवस कब मनाया जाता है? विश्व कछुआ दिवस पूछा गया है तो आपका तेईस मई को मनाया जाता है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। हाल ही में सुंदरलाल बहुगुणा का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो आप सभी को पता ही होगा, पर्यावरणविद हो, हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य की कैबिनेट ने राज्य में विधान परिषद के गठन को मंजूरी दे दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पश्चिम बंगाल। क्या हो जाएगा? पश्चिम बंगाल। हाल ही में किस टीम ने महिला चैंपियंस लीग 2021 का ट्रॉफी जीता है? तो याद रखिएगा ऑप्शन ए हो जाएगा बार्सिलोना। क्या हो जाएगा? बार्सिलोना आपका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मिट्टी के खिलौने को जीआई टैग देने की घोषणा किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तमिलनाडु। क्या हो जाएगा? तमिलनाडु आपका सही उत्तर हो जाएगा। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 40 का ऑप्शन आपका बी हो जाएगा 22 मई को, 22 मई को। हाल ही में किस देश ने अपना सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर सिमोर्ग विकसित किया है? सिमोर्ग। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी ईरान। क्या हो जाएगा? ईरान आपका उत्तर हो जाएगा। हाल ही में पिनराई विजयन किस राज्य के दूसरे बार मुख्यमंत्री बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी केरल। क्या हो जाएगा? केरल। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया जाता है? तो चाय दिवस पूछा गया है तो इसका उत्तर हो जाएगा 21 मई को, 21 मई को। हाल ही में सुर्खियों में रहा मार्क्स चौदह चौदह जीरो सात क्या है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, सो, सोयाबीन की एक नई किस्म है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। पाकिस्तान के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन नियुक्त किए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मोईद यूसुफ, मोईद यूसुफ। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे जगन्नाथ पहाड़िया का निधन हो गया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका बी हो जाएगा राजस्थान। क्या हो जाएगा? राजस्थान। प्रतिवर्ष विश्व मधुमक्खी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है, आप सभी लोग याद रखिएगा 20 मई को, 20 मई को। किस राज्य सरकार द्वारा घर पर कोविड मरीजों के इलाज की सुविधा के लिए संजीवनी परियोजना की शुरुआत की गई है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हरियाणा। क्या हो जाएगा? हरियाणा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में कौन मिक्स्ड मार्शल आर्ट में खिताब जीतने वाले पहले भारतीय मूल के फाइटर बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अर्जुन भुल्लर, अर्जुन भुल्लर। अगला प्रश्न है कि हाल ही में सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी सतोशी उचिता, सतोशी उचिदा हो जाएगा। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार आयुष्मान भारत कार्यक्रम को लागू करने में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कर्नाटक हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है आपका 18 मई को।
प्रतिवर्ष विश्व दूरसंचार दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा ये मनाया जाता है आपका 17 मई को। अगला प्रश्न है कि भारतीय कंपनी बायोटेक के किस देश की कंपनी के साथ मिलकर के कोरोना की ओरल वैक्सीन का निर्माण किया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका ये हो जाएगा अमेरिका। क्या हो जाएगा? अमेरिका। हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश ने अपनी पसंद को भंग कर दिया है, सॉरी अपने संसद को भंग कर दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नेपाल आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। हाल ही में कौन भारतीय मूल की महिला अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन की वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त की गई हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी नीरा टंडन, नीरा टंडन। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसने इटालियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2021 में महिला एकल का खिताब जीता है? तो आंसर हो जाएगा option A Iga Swiatek, Iga Swiatek. हाल ही में किसने इटालियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2021 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो आंसर हो जाएगा option B Rafael Nadal, Rafael Nadal. अगला प्रश्न है कि 22 मई 2021 को मनाए गए जैव विविधता दिवस का थीम क्या था? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, we are part of the solution, option आपका सी हो जाएगा। प्रतिवर्ष विश्व उच्च रक्तचाप दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका ऑप्शन सी 17 मई को, याद रखिएगा 17 मई को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में बाटा इंडिया के नए सीईओ कौन बने हैं? तो बाटा इंडिया के नए सीईओ आपका गुंजन शाह हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। हाल ही में मिस यूनिवर्स 2020 का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है आपका option C Andrea Meza, Andrea Meza आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष राष्ट्रीय डेंगू दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ऑप्शन ए 16 मई को, 16 मई को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में real time digital flood reporting and information management system लागू करने वाला प्रथम राज्य कौन बना है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी असम आपका उत्तर हो जाएगा। हाल ही में भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन बने हैं? तो याद रखिएगा option A Ramesh Powar, Ramesh Powar. आवास एवं शहरी मामले मंत्रालय द्वारा जारी रैंकिंग के तहत स्मार्ट सिटी मिशन के क्रियान्वयन में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो ये प्राप्त हुआ है ऑप्शन डी झारखंड। क्या हो जाएगा? झारखंड। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ऑप्शन आपका बी हो जाएगा 15 मई को। कौन तारीख को? 15 मई को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में पंजाब का तेईसवां जिला कौन बना है? बताइएगा। तो पंजाब का तेईसवां जिला देखा जाए तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा मलेरकोटला, मलेरकोटला। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के मानवीय मामलों की एजेंसी के प्रमुख कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मार्टिन ग्री मार्टिन ग्रिफ्थ्स हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। हाल ही में भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा option A Arun Kumar Singh, Arun Kumar Singh. किस अफ्रीकी देश ने इबोला वायरस के प्रकोप की समाप्ति की घोषणा किया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका यहाँ पे बी हो जाएगा, डेमोक्रेटिक रिपब्लिकन ऑफ कांगो हो जाएगा।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय मूल की किस महिला ने विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 जीता है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शकुंतला हरक सिंह। शकुंतला हरक सिंह। भारत का पहला कृषि निर्यात सुविधा केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका ये हो जाएगा पुणे। क्या हो जाएगा? पुणे आपका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में शेख जायद बुकर पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन बनी है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ताहिरा कुतुबुद्दीन। ताहिरा कुतुबुद्दीन। हाल ही में दोस्त फॉर लाइफ ऐप किसके द्वारा जारी किया गया है? तो ये जारी किया गया है सीबीएसई के द्वारा। ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के खिलाड़ी बीजे बाटलिंग ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने का घोषणा किया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका ये हो जाएगा न्यूजीलैंड। क्या हो जाएगा? न्यूजीलैंड। हाल ही में डिजिटल बाढ़ रिपोर्टिंग प्रणाली का इस्तेमाल करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी असम। क्या हो जाएगा? असम। हाल ही में किस राज्य की प्रथम राजस्व मंत्री के आर गौरी अम्मा का 102 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा केरल। क्या हो जाएगा? केरल। हाल ही में जल जीवन मिशन के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में 100% पाइप जल कनेक्शन का लक्ष्य प्राप्त करने वाला दूसरा केंद्र शासित प्रदेश पहला अंडमान और निकोबार द्वीप समूह कौन बन गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पुदुचेरी। क्या हो जाएगा? पुदुचेरी। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा ऑप्शन बी हो जाएगा 12 मई को। क्या हो जाएगा? 12 मई को। हाल ही में आरबीआई के नए कार्यकारी निदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? बताइए इसका आंसर क्या होगा। एक सेकेंड, थोड़ा सा आंसर देख लिया जाए। इसका आंसर हो जाएगा option C Jose J Kattoor. J Jose J Kattoor. आठ मई को आठ मई दो हज़ार इक्कीस को वर्चुअल रूप से आयोजित भारत यूरोपीय संघ के नेताओं की बैठक की मेजबानी किस देश के द्वारा की गई है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पुर्तगाल। क्या हो जाएगा? पुर्तगाल आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 11 मई को। 11 मई को 11 से 12 मई को वर्चुअल रूप से आयोजित पहली ब्रिक्स रोजगार कार्य समूह की बैठक की अध्यक्षता किस देश ने किया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा भारत। क्या हो जाएगा? भारत। हाल ही में अंटार्कटिका महाद्वीप से अलग हुए दुनिया के सबसे बड़े हिमखंड को क्या नाम दिया गया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा ए सेवेंटी सिक्स, ए सेवेंटी सिक्स। मार्च 2021 में भारत तथा बांग्लादेश के बीच मैत्री सेतु पुल का उद्घाटन किया गया। यह पुल किस नदी पर बनाया गया है? तो ये बनाया गया है, याद रखेंगे ऑप्शन ए फेनी नदी। क्या हो जाएगा? फेनी नदी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रतिवर्ष मनोज दास अंतर्राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार देने की घोषणा किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उड़ीसा। क्या हो जाएगा? उड़ीसा। हाल ही में हिमंत बिस्वा शर्मा किस राज्य शर्मा किस राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए असम। क्या हो जाएगा? असम।
जनजातीय स्कूलों में डिजिटल परिवर्तन लाने हेतु जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने किसके साथ समझौता किया है? तो ये किया है माइक्रोसॉफ्ट के साथ, माइक्रोसॉफ्ट के साथ। प्रतिवर्ष मातृ दिवस कब मनाया जाता है, यानी मदर डे? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका ए हो जाएगा महीने, यानी मई महीने के दूसरे रविवार को ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 2021 का थीम क्या है? इसका थीम हो जाएगा कमिट टू क्विट हो जाएगा, ऑप्शन आपका ए हो, ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि Laureus world sports women of the year 2021 का अवार्ड किसने जीता है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा Naomi Osaka, Naomi Osaka. Laureus world sportsman of the year 2021 award किसने जीता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा option B Rafael Nadal, Rafael Nadal. अगला प्रश्न है कि भारत में कोविड 19 का नया वेरिएंट मिला है जो विश्व के 44 देशों में फैल हो चुका है, इसे डब्ल्यू एच ओ ने क्या नाम दिया है, मतलब फैल, फैल चुका है? तो इसका आंसर हो जाएगा option A B one six one seven, option आपका ए हो जाएगा। हाल ही में वनराज भाटिया का निधन हुआ है, वह कौन थे? तो वह देखा जाए तो ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, संगीतकार हो जाएगा। चलिए बताइएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच सौ पचानवे का ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, संगीतकार। अगला प्रश्न है कि यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थानों की सूची में शामिल भारतीय स्थल भेड़ाघाट तमेल घाट का संबंध किस राज्य से है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। प्रतिवर्ष विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका 8 मई को, 8 मई को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में एन रंगास्वामी कौन सी बार पुदुचेरी के मुख्यमंत्री बने हैं? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, चौथी बार, चौथा बार। हाल ही में अभिलाषा पाटिल का निधन हो गया है, वह कौन थी? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, अभी बैटरी भी ड्रेन हो चुका है, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, अभिनेत्री थी। विश्व बैंक द्वारा जारी migration and development brief report के अनुसार वर्ष 2020 में सबसे बड़ा प्रेषण प्राप्तकर्ता देश कौन बन गया, कौन सा देश है? तो याद रखिएगा ऑप्शन ए हो जाएगा भारत। क्या हो जाएगा? भारत। दोस्तों आपका यहाँ पे 600 क्वेश्चन समाप्त हो गया है, 200 क्वेश्चन और है बस, और थोड़ा सा आधा घंटा और, आधा घंटा में आप सभी लोग को क्लियर हो जाएगा कि आपको 800 क्वेश्चन में से कितना क्वेश्चन सही कर पाए हैं, ठीक है। और लाइक वाइक कर दिया कीजिए क्योंकि आप लोगों के लिए ही वीडियो बनाया जा रहा है। देखिए बोलते बोलते गला भी बैठ गया, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, आप लोग का सपोर्ट रहेगा तो मैं 2 घंटा के या 4 घंटा के बनाऊंगा वीडियो। हाल ही में तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री पूछा गया, बताइएगा इसका आंसर क्या होगा, सभी लोग सही बताएंगे। याद रखिएगा M K Stalin, M K Stalin. अगला प्रश्न है कि हाल ही में दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर सर्वाधिक बार चढ़ाई करने का रिकॉर्ड किस व्यक्ति ने बनाया है?
तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कौमी रीता शेरपा, कौमी रीता शेरपा। ममता बनर्जी लगातार तीसरी बार किस राज्य के मुख्यमंत्री बनी है? तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा पश्चिम बंगाल। क्या हो जाएगा? पश्चिम बंगाल। हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय अजय स्वर्ण पदक सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रमेश पोखरियाल निशंक हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब किसने जीता है? तो याद रखिएगा option D Mark Selby, Mark Selby. प्रतिवर्ष विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका ऑप्शन सी मई, मई महीने के पहले मंगलवार को। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन देश ने किस देश में संयुक्त सैन्य अभ्यास डिफेंडर यूरोप 21 का शुभारंभ किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अल्बानिया, अल्बानिया। हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए कार्यकारी अध्यक्ष कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी प्रफुल्ल, प्रफुल्ल चंद्र पंत हो जाएगा। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। 4 मई 2021 को वर्चुअल रूप से जी ट्वेंटी देशों के पर्यटन मंत्रियों की बैठक किस देश में संपन्न हुआ है? तो याद रखिएगा इटली में। कहाँ पर? इटली आपका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस देश के खिलाड़ी थिसारा परेरा ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? तो आप सभी को पता होगा श्रीलंका के वो प्लेयर थे। ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। हाल ही में विक्रमजीत कंवरपाल का निधन हुआ है, वह कौन थे? तो वह देखा जाए तो आपका अभिनेता थे। ऑप्शन आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बीपी कानूनगो की जगह आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा option C T Ravishankar, T Ravishankar. प्रतिवर्ष विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ऑप्शन सी तीन मई को, तीन मई को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसके द्वारा ऑक्सीजन संकट से निपटने के लिए ऑक्सीजन रिसाइकलिंग सिस्टम शुरुआत की गई है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारतीय नौसेना, भारतीय नौसेना। प्रतिवर्ष विश्व हास्य दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ऑप्शन बी दो मई को, दो मई को। किस राज्य सरकार द्वारा ताज़ी सब्जियों के होम डिलीवरी के लिए मोमा मार्केट ऑनलाइन एप्लीकेशन जारी किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मणिपुर। क्या हो जाएगा? मणिपुर। आगे देखते हैं, हाल ही में सड़कों पर चालक रहित कारों की अनुमति देने वाला पहला देश कौन बन गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ब्रिटेन। क्या हो जाएगा? ब्रिटेन। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस देश की सिनो, सिनोफार्मा कोविड वैक्सीन को इमरजेंसी में इस्तेमाल करने की अनुमति दिया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा चीन। क्या हो जाएगा? चीन आपका उत्तर हो जाएगा। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है ऑप्शन बी एक मई को। एक मई को मजदूर दिवस के रूप में मनाया जाता है। हाल ही में बजाज ऑटो के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नीरज बजाज। क्या हो जाएगा? नीरज बजाज। हाल ही में वन्य अन्वेषण पुरस्कार के लिए चुनी जाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन बनी है? तो आंसर हो जाएगा कृति करंत। कृति करंत आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। हाल ही में परम पर्वत धारा योजना का संबंध किस राज्य से है? पर्वत धारा योजना, तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश। हाल ही में रोहित सरदाना का निधन हुआ है, वह कौन थे? तो वह देखा जाए तो ऑप्शन आपका ये हो जाएगा पत्रकार थे वो।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत के अगले वित्त सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा option C T B Somanathan, T B Somanathan. हाल ही में सीमा सड़क संगठन की प्रथम महिला कमांडिंग अधिकारी कौन बनी है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वैशाली एस हिवासे। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस पूछा गया है तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 29 अप्रैल को, 29 अप्रैल को। हाल ही में एन सी डेक्स के नए M D and C E O कौन बने हैं? तो याद रखिएगा अरुण रस्ते, अरुण रस्ते। पत्रकारों को स्वास्थ्य बीमा कवर प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार ने गोपबंधु सम समददिका स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उड़ीसा। क्या हो जाएगा? उड़ीसा। हाल ही में जारी स्प्री की वर्ष 2020 की रिपोर्ट के मुताबिक कौन सैन्य खर्च करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा देश बन गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अमेरिका आपका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में दिए गए ऑस्कर अवार्ड 2020 में किसे बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है? तो आंसर हो जाएगा option B Anthony Hopkins, Anthony Hopkins. Calcutta उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन नियुक्त किए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी राजेश बिंदल, राजेश बिंदल। हाल ही में सुर्खियों में रहा अल अक्सा मस्जिद किस शहर में स्थित है? तो ये देखा जाए तो आपका यरूशलेम में स्थित है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। किस राज्य सरकार के द्वारा क्लैप स्वच्छ अभियान प्रारंभ किया गया है? तो ये किया गया है आपका आंध्र प्रदेश के द्वारा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। हाल ही में पंडित राजन मिश्र का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो देखा जाए तो आपका वो गायक थे, ऑप्शन आपका यहाँ पे ए उत्तर हो जाएगा। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बिलीव इन स्पोर्ट्स अभियान के लिए एथलीट एम्बेसडर के रूप में चुना है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी साइना नेहवाल, साइना नेहवाल। अगला प्रश्न है कि भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद द्वारा घर पर कोविड 19 की जांच के लिए किस रैपिड एंटीजन टेस्ट किट को मंजूरी दे दी है? तो आंसर हो जाएगा option A deep Coven, deep Coven. अगला प्रश्न है कि प्रति वर्ष विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है आपका 25 अप्रैल को, 25 अप्रैल को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में श्रवण राठौर का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, चित्रकार थे, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हाल ही में भारतीय सेना ने किस राज्य में पहला green solar energy harvesting plant शुरू किया है? तो आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा ये हो जाएगा उत्तराखंड। क्या हो जाएगा? उत्तराखंड। हाल ही में एचडीएफसी बैंक के नए अंशकालीन अध्यक्ष कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नीलेम शर्मा, नीलेम शर्मा। हाल ही में अमेरिका की पहली भारतीय मूल की एसोसिएट अटॉर्नी जनरल कौन बनी है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन सी हो जाएगा गीतांजलि वर्मा, गीतांजलि वर्मा। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष विश्व पुस्तक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है तेईस अप्रैल को, तेईस अप्रैल को।
हाल ही में नैसकॉम की पहली महिला चेयरपर्सन कौन बनी है? तो उसका उत्तर याद रखिएगा मनीषा पटेल, मनीषा पटेल। हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति इदरीस देवी का निधन हो गया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन ए चाड। क्या हो जाएगा? चाड आपका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में सुर्खियों में रहा मैफ्लावर मैफ्लावर 400 क्या है? तो देखा जाए तो एक प्रकार का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जहाज है, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। हाल ही में भारत के अड़सठवें चेस ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन, याद रखिएगा, एक सेकेंड, हाँ ठीक है, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा नंबर चेंज कर दिया है, तो यहाँ पे इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी अर्जुन कल्याण, अर्जुन कल्याण। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है 22 अप्रैल को, 22 अप्रैल को। अगला प्रश्न है कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो बताइएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन आ, क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, 142 नंबर का। अगला प्रश्न है कि माउंट अन्नपूर्णा को फतह करने वाली प्रथम महिला कौन बनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी प्रियंका मोहिते, प्रियंका मोहिते। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय लोक दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है 21 अप्रैल को, 21 अप्रैल को। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो ये आपका मिला है छिहत्तर नंबर का, छिहत्तर नंबर का। प्रतिवर्ष विश्व धरोहर दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है 20 अप्रैल को, 20 अप्रैल को। अगला प्रश्न है कि दुनिया का सबसे लंबा पैदल यात्री सस्पेंशन ब्रिज अरोका का उद्घाटन किस देश में किया गया है? तो ये किया गया है, याद रखिएगा, सिंगापुर। क्या हो जाएगा? सिंगापुर। याद रखिएगा प्रतिवर्ष विश्व लीवर दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है 18 अप्रैल को, 18 अप्रैल को। अगला प्रश्न है कि प्रतिवर्ष विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है ऑप्शन सी 12 अप्रैल को, 12 अप्रैल को। जनवरी 2021 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार सबसे ज़्यादा भारतीय प्रवासी किस देश में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अमेरिका। क्या हो जाएगा? अमेरिका, अमेरिका हो जाएगा ना, याद रखिएगा। यूनेस्को गुइलेर्मो कैनो विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 में किसे सम्मानित किया जाएगा? तो ये आपका किया जाएगा वेरोनिता गुएरिन, वेरोनिता गुएरिन। प्रतिवर्ष विश्व कला दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है 13 अप्रैल को, 13 अप्रैल को। राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी यानी नाडा के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो याद रखिएगा ऑप्शन सी सिद्धार्थ लोंगजाम, सिद्धार्थ लोंगजाम। हाल ही में किस खेल से संबंधित पूर्व भारतीय खिलाड़ी बलबीर सिंह जूनियर का निधन हो गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हॉकी। क्या हो जाएगा? हॉकी।
अगला प्रश्न है कि प्रति वर्ष पूरे भारत में अंबेडकर जयंती कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चौदह अप्रैल को, चौदह अप्रैल को। हाल ही में भारत के चौबीसवें मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सुशील चंद्रा। क्या हो जाएगा? सुशील चंद्रा। बढ़ते कोविड नाइन्टीन महामारी को देखते हुए भारतीय नौसेना द्वारा अन्य देशों से मेडिकल ऑक्सीजन एवं अन्य आवश्यक वस्तुओं को तेजी से लाने के लिए किस अभियान की शुरुआत की गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ऑपरेशन समुद्र सेतु टू। याद रखिएगा ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। हाल ही में कौन National Council of Applied Economic Research की पहली महिला महानिदेशक बनी है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पूनम गुप्ता। क्या हो जाएगा? पूनम गुप्ता। भारतीय मूल की किस महिला को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने व्हाइट हाउस का वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नीरा टंडन। क्या हो जाएगा? नीरा टंडन। अगला प्रश्न है कि हाल ही में दिए गए बाफ्टा अवार्ड 2021 में किसे बेस्ट फिल्म का पुरस्कार मिला है? तो याद रखिएगा नोमैडलैंड हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी उत्तर हो जाएगा। हाल ही में पंजाब राज्य के कोविड वैक्सीनेशन अंबेडकर कौन बने हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए सोनू सूद। क्या हो जाएगा? सोनू सूद। अगला प्रश्न है कि हाल ही में यूएई की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन बनी है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नौरा अल मतरूसी हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पे बी उत्तर हो जाएगा। प्रतिवर्ष विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? हीमोफीलिया सॉरी होम्योपैथी लिखा गया है, माफ कीजिएगा, होम्योपैथी दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका बी हो जाएगा दस अप्रैल को। अगला प्रश्न है कि आरबीआई ने हाल ही में पेमेंट बैंक में बैलेंस की सीमा को एक लाख रुपए से बढ़ा करके कितना कर दिया है? तो आंसर हो जाएगा दो लाख रुपया। क्या हो जाएगा? दो लाख रुपया। भारत के पश्चिमी तट को प्रभावित करने वाला उष्णकटिबंधीय चक्रवात ताउते का नामकरण किस देश ने किया है? तो ये किया है म्यांमार ने। क्या हो जाएगा? म्यांमार। अगला प्रश्न है कि भारतीय हवाई अड्डा प्राधिकरण के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी संजीव कुमार। क्या हो जाएगा? संजीव कुमार। हाल ही में भारत की पहली महिला क्रिकेट कमेंटेटर डैश का अठासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका तिहत्तर का ए हो जाएगा चंद्रा नायडू। चंद्रा नायडू। किस देश ने भारत को पी एट आई, याद रखिएगा आई लिखा हुआ है, पेट्रोल विमान की बिक्री की मंजूरी दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अमेरिका। क्या हो जाएगा? अमेरिका। हाल में अटल इनोवेशन मिशन के लिए मिशन निदेशक कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चिंतन वैष्णव। चिंतन वैष्णव। हाल ही में कोसोवो की नए राष्ट्रपति कौन बनी है? कोसोवो। तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, यानी वोजोसा उस्मानी। वोजोसा उस्मानी। हाल ही में भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक के नए अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा option B S Raman. S Raman. प्रतिवर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है?
तो ये मनाया जाता है सात अप्रैल को, सात अप्रैल को। हाल ही में प्रकाशित पुस्तक life in the Clock Tower Valley के लेखक कौन है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा शकूर राथेर, शकूर राथेर। हाल ही में तरुण बजाज के स्थान पर आर्थिक मामलों के विकास के लिए सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अजय सेठ। क्या हो जाएगा? अजय सेठ। केंद्र सरकार ने हाल ही में किसे नया राजस्व सचिव नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी तरुण बजाज। क्या हो जाएगा? तरुण बजाज। बीसीसीआई की भ्रष्टाचार निरोधक इकाई के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सबीर खंडवाला, सबीर खंडवाला। हाल ही में किसे वर्ष 2020 का घनश्याम दास बिड़ला वैज्ञानिक शोध पुरस्कार मिला है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सुमन चक्रवर्ती, सुमन चक्रवर्ती। हाल ही में भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश कौन नियुक्त किए गए हैं? तो याद रखिएगा सभी लोग इंपॉर्टेंट है आपका एन वी रमन। क्या हो जाएगा? N V Raman. अगला प्रश्न है कि हाल ही में अपने सभी नागरिकों को मुफ्त स्वास्थ्य बीमा सुविधा देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए राजस्थान। क्या हो जाएगा? राजस्थान। हाल ही में चर्चा में रहा दाहला बांध किस देश में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अफगानिस्तान। क्या हो जाएगा? अफगानिस्तान। भारत तथा किस देश ने द्विपक्षीय व्यापारिक संबंधों को मजदूरी देने मजबूती देने के लिए 10 वर्षीय रोड मैप अनावरण किया है? तो आंसर हो जाएगा option A United Kingdom, United Kingdom. प्रतिवर्ष राष्ट्रीय समुद्र दिवस कब मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है 5 अप्रैल को, 5 अप्रैल को। अगला प्रश्न है कि हाल ही में शशिकला जावलकर का निधन हुआ है, वह कौन थे, वो कौन थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अभिनेत्री थी वो, ऑप्शन आपका ए उत्तर हो जाएगा। हाल ही में क्षमता निर्माण आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आदिल जैनुल भाई हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। हाल ही में किस देश के द्वारा तीसरी आर्कटिक विज्ञान मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ए बी दोनों, आइसलैंड और जापान हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसे सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मल्लिका श्रीनिवास, मल्लिका श्रीनिवास। कर्मचारी राज्य बीमा निगम के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी मुखमीत एस भाटिया, मुखमीत एस भाटिया। भारत, फ्रांस एवं ऑस्ट्रेलिया की पहली त्रिपक्षीय विदेश मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन किस देश में किया गया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ब्रिटेन। क्या हो जाएगा? ब्रिटेन। अगला प्रश्न है किस राज्य सरकार ने आवश्यक सेवा रख रखाव अधिनियम लागू किया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन डी हो जाएगा छत्तीसगढ़। क्या हो जाएगा? छत्तीसगढ़। प्रतिवर्ष विश्व ऑटिज्म दिवस कब मनाया जाता है? ऑटिज्म दिवस तो याद रखिएगा 2 अप्रैल को मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में जारी ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2021 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो देखा जाए तो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा 140वां स्थान दिया गया है।
किस राज्य में 100 मेगावाट बिजली उत्पादन क्षमता वाला भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर संयंत्र स्थापित किया जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तेलंगाना। क्या हो जाएगा? तेलंगाना। हाल ही में किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने सबसे अधिक वनडे जीत दर्ज करने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया। क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस संगठन ने सरकारी प्रतिभूति अधिग्रहण कार्यक्रम शुरू किया है? तो आंसर हो जाएगा option A R B I, R B I. तो फ्रेंड्स आप सब लोग का यहाँ पे 700 क्वेश्चन, बस 100 क्वेश्चन और, बस 100 क्वेश्चन और लगे रहिए, बस ये भी आपका खत्म ही होने वाला है। हाल ही में पाकिस्तान सरकार ने भारत के साथ किन चीज़ों के आयात पर लगे प्रतिबंध को हटा दिया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चीनी, कपास और सूत हो जाएगा। International transgender day of visibility कब मनाया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इक्कीस मई, सॉरी इकतीस मई को। हाल में साउथ सिनेमा के किस दिग्गज अभिनेता को इक्यावनवें दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो आप सभी को पता ही होगा, इसका आंसर हो जाएगा रजनीकांत। क्या हो जाएगा? रजनीकांत। अगला प्रश्न है कि हाल ही में I S S F shooting विश्व कप 2021 में कौन शीर्ष पर रहा है? तो आपका सी हो जाएगा भारत। क्या हो जाएगा? भारत। हाल ही में किस देश ने नेपाल को एक समझौता ज्ञापन के तहत 800 करोड़ नेपाली रुपए की अनुदान सहायता प्रदान किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी भारत। क्या हो जाएगा? भारत। हाल ही में किस मराठी लेखक को सरस्वती सम्मान 2020 मिला है, बताइएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए शरण कुमार लिम्बाले हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के माउंट मेरापी ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इंडोनेशिया। क्या हो जाएगा? इंडोनेशिया। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने नए वाहनों की खरीद से पहले पुराने वाहनों की स्क्रैप सर्टिफिकेट जमा करने पर कितने प्रतिशत का छूट प्रदान या फिर छूट का प्रस्ताव रखा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत। अगला प्रश्न है, किस बैंक को एसी, Asia money best bank award दो हज़ार इक्कीस में भारत का सर्वश्रेष्ठ S M E A S sorry क्या लिखा है, एस एम ई बैंक चुना गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option A H D F C bank, H D F C bank. अगला प्रश्न है कि फिल्म फेयर अवार्ड 2021 में बेस्ट अभिनेता का अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये दिया गया है इरफान खान को, जो कि अब ये नहीं है, ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि फिल्म फेयर अवार्ड 2021 में किसे बेस्ट अभिनेता अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका डी हो जाएगा तापसी मन्नू, तापसी पन्नू। अगला प्रश्न है कि जल शक्ति मंत्री जोगेंद्र गजेंद्र सिंह शेखावत ने जल जीवन मिशन के तहत कितने राज्यों के लिए प्रदर्शन प्रोत्साहन निधि के रूप में चार सौ पैंसठ करोड़ रुपए मंजूर किए हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सात हो जाएगा, सात। भारतीय रिजर्व बैंक ने पंजाब और महाराष्ट्र सहकारी बैंक में निकासी और जमा पर प्रतिबंधों को किस तारीख को यानी किस तारीख तक बढ़ा दिया गया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका ए हो जाएगा तीस जून 2021।
हाल ही में शहीद अशफाक उल्ला का अशफाक उल्ला खां पार्क कहाँ उद्घाटन किया गया है? तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा गोरखपुर। क्या हो जाएगा? गोरखपुर। अगला प्रश्न है कि हाल ही में अट्ठाईसवें हुनर हॉट का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो ये किया गया है गोवा में। कहाँ पर? गोवा में। अगला प्रश्न है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई किस भारतीय रेसलर को हाल ही में यानी हॉल ऑफ फेम 2021 में शामिल किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option A the great Khali. आप सब लोग जानते ही होंगे। अगला प्रश्न क्या है, इसको हम देख लेते हैं। अगला प्रश्न आपके लिए जरूरी है। देखिए, हाल ही में किस सिंगर को महाराष्ट्र सरकार के सर्वोच्च पुरस्कार महाराष्ट्र भूषण अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आशा भोसले। आशा भोसले। हाल ही में किसने खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 में योगासन को शामिल किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी किरेन रिजिजू। किरेन रिजिजू। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत निम्न में से कौन से स्थान पर है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चालीसवें स्थान पर है। क्या है? चालीसवें स्थान पर। हाल ही में किस वरिष्ठ साहित्यकार को के के बिरला फाउंडेशन नई दिल्ली की तरफ से व्यास सम्मान 2020 में सम्मानित किया गया है? तो याद रखिएगा शरद पागरे, सॉरी शरद पगारे हो जाएगा, ऑप्शन आपका ये हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य ने इथेनॉल उत्पादन संबंधन संवर्धन नीति 2021 का शुभारंभ किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बिहार, आपका यहाँ पे उत्तर हो जाएगा। विश्व रंगमंच दिवस निम्न में से कौन से दिन मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है 27 मार्च को, 27 मार्च को। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में एएफसी महिला एशिया कप 2022 का मेजबानी कौन करेगा? तो ये जो करेगा आपका भारत करेगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या है कि हाल ही में नवीनीकरणीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने किस शहर में ग्राम उजाला योजना शुरू किया है? तो ये किया है आपका वाराणसी। क्या हो जाएगा? वाराणसी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय तटरक्षक जहाज वज्र को कहाँ कमीशन किया गया है? तो ये किया गया है, याद रखिएगा, ऑप्शन बी चेन्नई में। कहाँ पर? चेन्नई में। दुनिया की पहली सीप टनल परियोजना कहाँ बन रही है? तो ये आपका बन रही है ऑप्शन बी नॉर्वे में। कहाँ पर? नॉर्वे में। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मेरा मास्क मेरी सुरक्षा अभियान शुरू किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। रूस ने कित, कितने देशों के लिए स्पेस में 38 सैटेलाइट लॉन्च किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 18। क्या हो जाएगा? 18। हाल ही में आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में कौन सी भारतीय महिला खिलाड़ी पहले स्थान पर रही हैं? तो याद रखिएगा शेफाली वर्मा हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हाल ही में वर्षा सॉरी हाल ही में वर्ष 2020 का गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया जाएगा? तो ये आपका दिया जाएगा शेख मुजीबुर रहमान हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हाल ही में किस देश में स्मिथ संज्ञ ज्वालामुखी फटा है? तो याद रखिएगा इक्वाडोर, ऑप्शन आपका बी उत्तर हो जाएगा। केंद्र सरकार ने कर्मचारी कर्मचारी भविष्य निधि में होने वाली ज, आ, होने वाली जमा की कर मुक्त ब्याज की वार्षिक सीमा को बढ़ा ढाई लाख से बढ़ा करके कितना कर दिया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन याद रखिएगा सी हो जाएगा पाँच लाख। क्या हो जाएगा? पाँच लाख। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश और किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा केन बेतवा लिंक परियोजना को लागू करने हेतु एक समझौता पर ज्ञापन हस्ताक्षर किए गए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा याद रखिएगा ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है कि हाल ही में दो दिवसीय नंदिनी नदी महोत्सव का समापन कहाँ पर हुआ है? तो ये आपका हुआ है ऑप्शन सी मंगलौर में। कहाँ पर? मंगलौर में। अगला प्रश्न है कि विश्व जल दिवस 2021 का विषय निम्न में से क्या है? तो इसका याद रखिएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी वैल्यूइंग वाटर हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। भारतीय सांस्कृतिक मंत्रालय ने वर्ष 2020 के लिए शांति पुरस्कार किन्हें प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है ऑप्शन बी बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। हाल ही में किसने सही दिशा सम्मान अभियान शुरू किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यूएनडीपी यूएनडीपी। हाल ही में किस देश ने इच्छा मृत्यु को वैध बनाने वाला कानून पारित किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी स्पेन। क्या हो जाएगा? स्पेन। हाल ही में कौन वन धन विकास योजना के लिए मॉडल राज्य बनकर उभरा है? तो याद रखिएगा ऑप्शन सी मणिपुर। क्या हो जाएगा? मणिपुर। अगला प्रश्न है कि सड़सठवें नेशनल अवार्ड समारोह में किस अभिनेत्री को नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन डी कंगना रनौत। क्या हो जाएगा? कंगना रनौत। अगला प्रश्न है कि शहीद दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है तेईस मार्च को, तेईस मार्च को। अगला प्रश्न है कि सड़सठवें नेशनल अवार्ड समारोह में निम्न में से किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म के अवार्ड से सम्मानित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी छिछोरे। क्या हो जाएगा? छिछोरे। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न कि सड़सठवें नेशनल अवार्ड समारोह में निम्न में से किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म के अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी छिछोरे। अगला प्रश्न है कि झारखंड सरकार ने स्वास्थ्य कर्मियों को कितने महीने का अतिरिक्त वेतन देने का घोषणा किया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन ए एक महीने का। अगला प्रश्न है कि संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रायोजित वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2021 में किस देश को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फिनलैंड। क्या हो जाएगा? फिनलैंड। हाल ही में राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ का सर कार्यवाहक या महासचिव चुना गया है। तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका बी हो जाएगा दत्तात्रेय होसाबले होसाबले। अगला प्रश्न है कि सामिया सुलूह हसन किस पूर्वी अफ्रीकी देश की पहली महिला राष्ट्रपति बन गई हैं? तो आंसर हो जाएगा option A Tanzania Tanzania. Bharat के पैरा एथलीट सिंह राज ने 2021 पैरा निशानेबाजी विश्व कप में कौन सा पदक जीत लिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा आ, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा स्वर्ण पदक स्वर्ण पदक। हाल ही में ग्यारहवीं हॉकी महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप किसने जीता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हरियाणा। क्या हो जाएगा? हरियाणा। हाल ही में अमर एकुशी पुस्तक मेले का उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? तो ये आपका हुआ है ढाका में। कहाँ पर? ढाका में। हाल ही में इंटरनेशनल वुमेन ऑफ करेज 2021 में किसे सम्मानित किया गया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा कौशल्या शंकर। क्या हो जाएगा? कौशल्या शंकर।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में ऑस्कर के लिए नामांकित होने वाले पहले मुस्लिम अभिनेता कौन बने हैं? तो आंसर हो जाएगा रिज अहमद, रिज अहमद। हाल ही में किस देश ने अपने सूचना मंत्रालय का नाम बदल दिया है? तो आप सभी को पता ही होगा बांग्लादेश। क्या हो जाएगा? बांग्लादेश। अगला प्रश्न है कि हाल ही में टाइम के फ्रंट कवर पर स्थान प्राप्त करने वाले पहले ट्रांसजेंडर व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो इनका नाम है इलियट पेज, इलियट पेज। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी को वर्ष 2020 के S, S J A British sports journalism award से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option B Michael Holding, Michael Holding. राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो ये आपका मनाया जाता है ऑप्शन बी 16 मार्च को, 16 मार्च को। अगला प्रश्न है किस देश के वैज्ञानिकों ने हाल ही में बैकल झील के अंदर एक बड़ा स्पेस टेलीस्कोप लगाया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रूस हो जाएगा। हाल ही में केंद्र सरकार ने बीमा क्षेत्र में विदेशी निवेश को कितने प्रतिशत तक बढ़ाने के लिए अनुमति दे दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चौहत्तर प्रतिशत। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारत का मुख्य सांख्यिकीविद किसे नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका सी हो जाएगा G P Samant, G P Samant. Young global leader की डब्ल्यू ई एफ सूची में किसे शामिल किया गया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन आपका बी हो जाएगा दीपिका पादुकोण, दीपिका पादुकोण। निम्न में से किस देश ने दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा सॉरी सौर फार्म बनाने की घोषणा किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा सिंगापुर। क्या हो जाएगा? सिंगापुर। पूर्वी अफ्रीकी देश केन्या ने अपने किस पड़ोसी देश के साथ समुद्री सीमा विवाद पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की कार्यवाही में भाग लेने से इनकार कर दिया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सोमालिया, सोमालिया। संसदीय समिति के सरकार ने पॉक्सो एक्ट के तहत किशोर की उम्र 18 से घटा करके निम्न में से कितना कर दिया है या फिर करने की सिफारिश किया है? तो आपका 16 वर्ष किया है, 16 वर्ष। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसने पटियाला में चल रहे 24वें federation cup senior athletics championship महिलाओं की 100 मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक किसने जीत लिया है? तो याद रखिएगा ऑप्शन सी हो जाएगा धनलक्ष्मी, धनलक्ष्मी। अगला प्रश्न है कि विश्व वायु गुणवत्ता 2020 रिपोर्ट के अनुसार विश्व में सबसे प्रदूषित राजधानी निम्न में से कौन बन गई है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दिल्ली आपका सही उत्तर हो जाता है। हाल ही में वनवासी समागम का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो ये आपका किया गया है, याद रखिएगा ऑप्शन सी हो जाएगा उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है कि उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने प्रवासी मजदूरों की मदद हेतु एक ऐप लॉन्च किया गया है। उस ऐप का नाम है मेरा राशन ऐप, मेरा राशन ऐप। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा देश यूएई को पीछे छोड़ करके भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता तेल आपूर्तिकर्ता देश बन गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अमेरिका।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य में काला नमक चावल महोत्सव आयोजित किया गया है? काला नमक, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश। क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने निम्न में से किस अमेरिकी दवा कंपनी को सिंगल डोज कोरोना वैक्सीन के आपातकालीन इस्तेमाल को मंजूरी दे दी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी जॉनसन एंड जॉनसन, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है स्विट्जरलैंड के बाद अब तक किस देश ने बुर्का पहनने पर प्रतिबंध लगाने पर फैसला कर लिया है? तो आंसर हो जाएगा option A Sri Lanka. Sri Lanka. West Indies cricket board ने हाल ही में टेस्ट टीम का नया कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो आंसर हो जाएगा option A Kraigg Brathwaite. Kraigg Brathwaite हो जाएगा। टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक बनाने वाले अफगानिस्तान के पहले बल्लेबाज निम्न में से कौन बन गए हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन बी हो जाएगा आ, हम यानी हसमुल्ला शाहिदी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दस हज़ार रन पूरे करने वाली दुनिया की दूसरी और भारत की पहली महिला क्रिकेट निम्न में से कौन बन गई हैं? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मिताली राज। अगला प्रश्न है कि हाल ही में हैरत उत्सव कहाँ मनाया गया है? तो ये आपका मनाया गया है जम्मू कश्मीर में। कहाँ पर? जम्मू कश्मीर में। हाल ही में किस देश ने अंतरिक्ष में पहला सैन्य अभ्यास शुरू किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फ्रांस। क्या हो जाएगा? फ्रांस। हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति ने अफ्रीकी नेतृत्व पुरस्कार जीता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नाइजर। क्या हो जाएगा? नाइजर। हाल ही में भारत का पहला ट्रांसजेंडर कम्युनिटी डेस्क कहाँ पर खुला है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तेलंगाना। क्या हो जाएगा? तेलंगाना। हाल ही में किस राज्य को भूमि रिकॉर्ड डिजिटलीकरण में शीर्ष स्थान दिया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है कि दस्टलिक भारत और किस देश के बीच एक सैन्य अभ्यास है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उज्बेकिस्तान। क्या हो जाएगा? उज्बेकिस्तान। निम्न में से किस अभिनेता को अभिनेता को 19 मार्च 2021 को international federation of film archives द्वारा सम्मानित किया जाएगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा अमिताभ बच्चन। क्या हो जाएगा? अमिताभ बच्चन। अगला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भारत और किस देश के बीच मैत्री सेतु का उद्घाटन कर दिया है? तो हो जाएगा ऑप्शन ए बांग्लादेश। हाल ही में किस राज्य में पहला वन चिकित्सा केंद्र खोला गया है? तो यह आपका खोला गया है उत्तराखंड में। कहाँ पर? उत्तराखंड में। अगला प्रश्न है, केंद्र प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने देश के 112 सबसे प्रदूषित स्थलों स्थलों में किस राज्य को पहला स्थान दिया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उड़ीसा। अगला प्रश्न है, किस देश ने सार्वजनिक जगहों पर बुर्का पहनने पर रोक लगा दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी स्विट्जरलैंड और आपका श्रीलंका भी है। जन औषधि दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? जन औषधि दिवस तो याद रखिएगा सात मार्च को मनाया जाता है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। हाल ही में किस देश ने अपने रक्षा बजट 6.8 प्रतिशत की बढ़ोतरी करके दो हज़ार सॉरी दो सौ नौ अरब डॉलर कर दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चीन हो जाएगा। सोच लीजिए कोविड की वजह से भी आ, मतलब इसका इतना बढ़ रहा है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सहायक महासचिव कौन बनी है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी लिगिया नोरोहना।
भारत सरकार की तरफ से जारी ईज ऑफ लिविंग सूचकांक में 10 लाख से अधिक की आबादी वाले शहरों में कौन सा शहर प्रथम स्थान पर रहा है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बेंगलुरु। अगला प्रश्न है कि ईपीएफओ ने वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के दौरान कर्मचारी भविष्य निधि जमा पर ब्याज दर को कितने प्रतिशत पर बनाए रखने की फैसला किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 8.5 लाख। आप याद रखिएगा। अगला देखते हैं। अगला है कि हाल ही में वर्ष 2020 के बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि भारत ने किस देश को लाल चावल की पहली खेप रवाना किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उड़ीसा। अगला प्रश्न है कि चैंपियंस एंड वेटरन समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा option A M C Mary Kom. अगला प्रश्न है कि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट के युवराज सिंह के बाद लगातार छह गेंद पर छह छक्के मारने वाला विश्व का दूसरा खिलाड़ी इनमें से कौन बन गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए किरण पोलार्ड। आपका कौन कहाँ से है? तो ये आपका वेस्टइंडीज से है। हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने वर्चुअल माध्यम से किस शहर में ग्लोबल बायो इंडिया 2021 के दूसरे संस्करण का आयोजन किया गया है? तो याद रखिएगा नई दिल्ली। क्या हो जाएगा? नई दिल्ली। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य ने देश की पहली engineering research and development policy launch किया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कर्नाटक। क्या हो जाएगा? कर्नाटक। हाल ही में किस राज्य सरकार ने निजी क्षेत्र की नौकरियों में पचहत्तर फीसदी राज्य के युवाओं के लिए आरक्षण को मंजूरी कर दिया है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हरियाणा। क्या हो जाएगा? हरियाणा। राज्यसभा और लोकसभा टीवी के विलयन के बाद अब इसका नाम क्या कर दिया गया है? तो इसका नाम आपका संसद टीवी कर दिया गया है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि उड़ीसा सरकार ने राज्य में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए छात्रों की छात्रवृत्ति के लिए कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दे दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 101 करोड़ रुपया। संसद टीवी के पहले मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन बने थे? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रवि कपूर। क्या हो जाएगा? रवि कपूर। हाल ही में वैश्विक ऊर्जा और पर्यावरण नेतृत्व पुरस्कार किसने प्राप्त किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नरेंद्र मोदी। दोस्तों आप सब लोग का यहाँ पे आठ सौ क्वेश्चन समाप्त हो गया। जो अभी तक देखा होगा, रियली बता रहे हैं, कहीं ना कहीं उसको इतना फायदा मिला होगा। जो लोग छोड़ के बीच में चले हो गए होंगे उन लोग को छोड़िए, आप सभी लोग रिवीजन करते रहिए। जो जितना मेहनत करेगा उसको उतना ही सफलता मिलेगा, आपको सभी को पता ही होगा। ठीक है, अगर आपको वीडियो यह पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और हाँ, शेयर कर दीजिए अपने ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, ताकि और भी लोग इस वीडियो के माध्यम से अपना रिवीजन कर पाएंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।